Welcome दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल पढ़ाई लिखाई पे विद मी वीरेंद्र। तो देखिए दोस्तों, जैसे कि आप जानते हैं वही B T E that is board of technical university करा रहा है इस बार M C Q पैटर्न पर ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन लेके आया है, ऑनलाइन एग्जामिनेशन होना है। तो उसके लिहाज से देखा जाए तो सभी विषयों के लिए एम सी क्यू क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो गए हैं। तो एक ही वीडियो में हम लेके आए हैं आपके लिए सारे के सारे एम सी क्यू, यानी आपने इतने क्वेश्चन अगर कर डाले, ये diploma first year के स्टूडेंट्स के लिए है, एक जनरल सब्जेक्ट है, जनरल इंजीनियरिंग कह लीजिए इसको, या basics of mechanical and civil engineering जो पढ़ाया जाता है, जो कि इलेक्ट्रिकल ब्रांच में पढ़ाया जाता है, उसका मैकेनिकल वाला जो पोर्शन होता है। इसी तरह से सिविल में जो पढ़ाया जाता है basics of mechanical and electrical engineering, तो उसमें मैकेनिकल वाला जो पोर्शन होता है उसके M C Q hundred plus सौ से भी ज़्यादा क्वेश्चन हम आपके लिए लेके आए हैं। कहने का मतलब है अगर इतने क्वेश्चन आपके ने लगा दिए तो आपको एग्जाम में बहुत ही अच्छे नंबर मिलने वाले हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो बिना कोई वक्त गवाए हुए। तो आइए दोस्तों, पहला क्वेश्चन देखते हैं। उष्मा तथा कार्य के मध्य संबंधों का अध्ययन कहलाता है, यानी कि उष्मा यानी कि हीट जो होती है, the study between relation heat the study between the relation heat and work is called. ठीक है, तो इनके मध्य जो संबंध है हीट और वर्क के, उसको क्या कहते हैं? तो हिंदी वाले लोग देखेंगे भौतिक विज्ञान, उष्मा गतिकी, जीव विज्ञान या विज्ञान, यानी कि फिजिक्स, थर्मोडायनेमिक्स, बायोलॉजी या साइंस। तो देखिए उसको कहते हैं हम उष्मा गतिकी, that is thermodynamics. ठीक है, क्या कहते हैं? उष्मा गतिकी, that is thermodynamics. चलिए दोस्तों दूसरा क्वेश्चन, जिस निर्धारित क्षेत्र के अंतर्गत उष्मा गतिकी क्रियाओं का अध्ययन किया जाता है, यानी जिस क्षेत्र में, जिस एरिया में, जिस रीजन में, ठीक है, तो देखिए क्या है, जिस रीजन के अंतर्गत, region within which study is done, जिस रीजन में, जैसे आप कह लीजिए हम कहें कि आपका क्लासरूम है तो वो क्लासरूम का जो एरिया है वो आपके लिए रीजन हो गया। ठीक है, उसके बाहर नहीं देखना होता हमको कुछ, केवल उसी रीजन के अंदर अंदर हमको स्टडी करनी होती है। तो region within which study is done on thermodynamic activities, ठीक है, उसको क्या कहते हैं, उस चीज को क्या कहते हैं? निकाय यानी कि सिस्टम, परिवेश या परिस्थान that is surrounding, सीमा यानी कि बाउंड्री, और ब्रह्मांड यानी कि यूनिवर्स। क्या कहा जाता है? तो बेटा उसको क्या कहा जाता है? देखिए उसको कहा जाता है हमारा निकाय यानी कि सिस्टम। क्या कहा जाता है बेटा? सिस्टम। तो सही आंसर हो जाएगा ए। नेक्स्ट, निकाय तथा परिवेश को अलग करने वाले को कहते हैं, यानी कि जो सेपरेट करता है, अलग करता है किसको? सिस्टम को सेपरेट करता है, किससे? सराउंडिंग से। ठीक है, तो उसको क्या कहते हैं? यानी सिस्टम और सराउंडिंग, सराउंडिंग मतलब वातावरण, सिस्टम जिसकी आपका अध्ययन कर रहे हैं, जिस चीज का अध्ययन कर रहे हैं, और उस सिस्टम से बाहर की कोई भी चीज होगी तो वो कहलाती है सराउंडिंग। अब इनको सेपरेट करने वाला कौन है, अलग करने वाला? तो बेटा उसको क्या कहते हैं? सीमा कहते हैं। उसको क्या कहते हैं? सीमा यानी कि boundary. That is B option is correct. Next question number fourth देखते हैं।
निम्नलिखित का मिलान कीजिए, मैच ऑफ the following, इनको मिलाना है, ठीक है। तो देखिए बंद निकाय, खुला निकाय, बिलगित या विच्छिन्न निकाय, यानी बंद निकाय को कहते हैं क्लोज सिस्टम, खुले को कहते हैं ओपन सिस्टम, और बिलगित या विच्छिन्न को कहते हैं आइसोलेटेड सिस्टम। तो इसमें आपको बताना है कि किसमें क्या होता है। तो देखिए मैं आपको डेफिनेशन बता देता हूं, ठीक है। इस तरह से भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ सकते हैं, तो जान लीजिए। बंद निकाय वो निकाय होता है जिसमें एनर्जी का ट्रांसफर हो सकता है, लेकिन क्या होता है, एनर्जी का ट्रांसफर हो सकता है लेकिन द्रव्यमान का ट्रांसफर नहीं हो सकता। यानी बंद निकाय में क्या होता है, एनर्जी का ट्रांसफर हो सकता है लेकिन किसका, मास द्रव्यमान का ट्रांसफर नहीं हो सकता। तो देखिए ऑप्शन तलाशते हैं, ऊर्जा तथा द्रव्यमान का स्थानांतरण, तो ये तो नहीं होगा। हाँ, खुला निकाय क्या होता है, ऊर्जा तथा द्रव्यमान का स्थानांतरण, यानी दोनों का स्थानांतरण होता है। तो ये क्या हो जाएगा, बी का हो जाएगा वन। यानी कि क्लोज सिस्टम वो होता है जिसमें जैसे कि एक पानी की बोतल है, बोतल का ढक्कन आप बंद कर दें, ठीक है, तो आप उसको प्रेशराइज कर सकते हैं, बाहर से धूप पड़ेगी तो वो गर्म हो सकता है, यानी क्लोज सिस्टम में एनर्जी ट्रांसफर हो सकती है लेकिन द्रव्यमान पानी बाहर नहीं आ सकता, ठीक है। तो देखो बेटा ओपन सिस्टम में दोनों चीज का ट्रांसफर हो सकता है, तो बी का हो जाएगा वन। क्लोज सिस्टम, ठीक है, तो इसमें क्या हो जाएगा बेटा, ये हो जाएगा three. Transfer of energy, energy का ट्रांसफर हो सकता है बट मास का नहीं, ठीक है। तो पहले का हो गया तीसरा और तीस क्या, ठीक है, पहले का हो गया तीसरा और दूसरे का हो गया पहला, और बाकी आइसोलेटेड सिस्टम जो होता है बेटा, बिलगित निकाय जो होता है उसमें क्या होता है, उसमें किसी भी चीज का ट्रांसफर नहीं होता है, ना तो द्रव्यमान सिस्टम से अंदर या बाहर जा पाएगा, ना ही एनर्जी सिस्टम से अंदर बाहर मूव कर पाएगी। तो isolated, no transfer of both energy and क्या कहते हैं आपका मास। तो ये हो जाएगा सी का टू। तो अब देखिए हमने कहा आपसे कि ए का हो गया थ्री, तो देखिए ए का थ्री तलाश करते हैं तो ए का थ्री यहाँ पे है, तो पहला ही ऑप्शन सही हो जाएगा। कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, पहला वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। आइए निम्नलिखित आपको एग्जाम्पल्स दिए हैं, उदाहरण दिए हैं किसके, बंद निकाय, खुला निकाय, बिलगित निकाय। तो देखिए बिलगित निकाय जो अब होता है, आइसोलेटेड सिस्टम जो होता है, हमने आपको बताया था कि उससे कोई भी ट्रांसफर नहीं होता, तो आइसोलेटेड सिस्टम का हो जाएगा थर्मस। थर्मस से ना तो पानी बाहर गिर सकता है, ठीक है, ना ही हीट ट्रांसफर हो सकती है, अंदर बाहर हीट नहीं ट्रांसफर हो सकती है। तो बिलगित निकाय का हो गया, आइसोलेटेड सिस्टम का हो गया क्या बेटा, थर्मस हो गया, ठीक। उसके बाद देखें खुला निकाय, खुले निकाय में दोनों चीजें को ट्रांसफर हो सकता है, तो खुला निकाय क्या हो जाएगा, piston and cylinder with open valve, खुले वाल्व के साथ। जब वाल्व खुले हैं भाई, ओपन है होल्स उसमें, तो कुछ भी चीज आ जा सकती है, तो ये हो जाएगा इसका। और फर्स्ट वन का क्या हो जाएगा बेटा, बंद निकाय का हो जाएगा आपका बॉयलर। तो आपको ऑप्शन भी ध्यान रखना है, ठीक है, क्या रखना है, ऑप्शन भी आपको ध्यान रखना है। तो देखिए क्लोज सिस्टम का हो गया बॉयलर और ओपन सिस्टम का हो गया this third one, piston and cylinder with open valve. तो देखिए क्या हो गया, ए का हो गया है दूसरा, तो देखिए ए का दूसरा कहाँ पे, ए का दूसरा यहाँ पे भी, ए का दूसरा यहाँ पे भी है, सेकंड है ना। और बी का देखते हैं खुला निकाय, खुला निकाय का कौन सा है, तीसरा, ठीक है। तो बी का तीसरा देखते हैं बेटा, बी का तीसरा यहाँ पे है, तो ऑटोमेटिक सी वाला ऑप्शन आपका करेक्ट हो गया। चलिए अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। निम्न में से ऊष्मागतिकी कार्य का सही सूत्र है। तो देखो कार्य का सूत्र नहीं पूछा बेटा, देखो ध्यान से देख लो, ऊष्मागतिकी कार्य का सूत्र पूछा है। कभी खुशी खुशी में जल्दी जल्दी में गलत करके चले आओ। तो ऊष्मागतिकी कार्य का जो सूत्र होता है बेटा वो होता है वर्क डब्ल्यू बराबर पी, पी क्या होता है बेटा, प्रेशर होता है, और डी बी होता है, डी बी क्या होता है, change in volume, V volume होता है, डी रिप्रेजेंट करता है यहाँ पे किसको, चेंज इन वॉल्यूम को, ठीक है। तो राइट ऑप्शन हो जाएगा A, that is change in work done is equal to P into D V. ये हो गया आपका सिक्स का ए। चलिए नेक्स्ट सेवन, ताप मापन का आधार है, which is the basis of temperature measurement, यानी टेम्परेचर को नापना हमने किस रूल के, किस नियम के आधार पे सीखा पहली बार। तो यानी टेम्परेचर मापन का आधार इनमें से कौन सा नियम है। तो देखो कौन सा नियम है, कह रहा उष्मागति का प्रथम नियम, शून्यवा नियम, द्वितीय नियम, तृतीय नियम, यानी which first law of thermodynamics, zeroth law of thermodynamics, second law और थर्ड लॉ। तो सही ऑप्शन हो जाएगा बेटा जीरोथ लॉ ऑफ थर्मोडायनामिक्स, यानी कि हमने जीरोथ लॉ, शून्यवा नियम, उष्मागति का शून्य नियम से हमने क्या सीखा था, हमने सीखा था ताप मापन, यानी टेम्परेचर को नापना सीखा था, किससे, दूसरे नियम पर आधारित है। तो सेवन का ऑप्शन हो जाएगा बी। चलिए दोस्तों आगे चलते हैं। कार्य करने की क्षमता को कहते हैं। तो देखिए बेटा ability to do work is called, यानी आप बहुत ज़्यादा कार्य कर सकते हैं, आप एक बोझा भी उठा सकते हैं, आप दौड़ भी सकते हैं, भाग कर सकते हैं। तो ये कार्य करने की जो क्षमता है ये क्या कहलाती है, तो ये क्या कहलाती है बेटा, देखिए एनर्जी है, फोर्स है, एक्सेलरेशन है, वेलोसिटी, यानी ऊर्जा है, बल है, त्वरण है, वेग है। तो राइट ऑप्शन हो जाएगा ऊर्जा, that is energy. तो आपके अंदर एनर्जी है तो आप काम कर पाएंगे, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं नाइन्थ क्वेश्चन, ऊर्जा को न तो नष्ट किया जा सकता है और न ही उत्पन्न किया जाता किया जा सकता है, बल्कि इसे एक रूप से दूसरे रूप में बदला जा सकता है, यानी कि energy can not be created nor be destroyed but can be converted from one from form to another form. ये कौन सा नियम है, ये आपने बहुत ही, मुझे लग रहा है सिक्स सेवन क्लासेस शायद आप पढ़ते आ रहे होंगे। तो ये क्या है बेटा, ऊर्जा की अविनाशिता का नियम, यानी कि law of conservation of energy, that is D option is right option. चलिए, ऊर्जा की खपत विकास का द्योतक है, यानी consumption of energy is symbol of development, यानी कि जितनी ज़्यादा एनर्जी कोई कंट्री, कोई देश, कोई इंडस्ट्री कंज्यूम कर रही है, ऊर्जा का यूज़ कर रही है, यूटिलाइज कर रही है, ठीक है, तो वो डेवलपमेंट हो रहा है, इस चीज़ का सिंबल है, ठीक है। तो ऊर्जा की खपत विकास का द्योतक है कि नहीं, consumption of energy is symbol of development. क्या बात सही है या गलत है? तो बिल्कुल सही बात है, that is true. तो ये हो जाएगा ओ ए ऑप्शन। चलिए इलेवन, निम्न में से कौन सा ऊर्जा का कृत्रिम स्रोत है?
ठीक है, तो आपको बताना है which of the following is source of artificial energy, यानी कि ऊर्जा के स्रोत तो हैं लेकिन आर्टिफिशियल यानी कि जो मानव निर्मित है ऐसी ऊर्जा कौन सी है। तो देखिए क्या है, जीवाश्म ईंधन यानी फॉसिल फ्यूल, दूसरा है नाभिकीय ऊर्जा that is nuclear fuel, और पेट्रोल यानी आप जानते हैं पेट्रोल को भूस्मीय ऊर्जा यानी कि जियोथर्मल एनर्जी। तो ग्यारहवें क्वेश्चन का राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा बेटा, राइट ऑप्शन हो जाएगा सी। वाई सी, क्यों ऐसा हुआ है कि सी ऑप्शन सही है? देखो जीवाश्म ईंधन वो होते हैं जो जमीन के अंदर से निकाले जाते हैं, तो भाई जमीन के अंदर से तो नेचुरली चीज निकलती है, जो भी निकलती है वो नेचुरल चीजें होती हैं, ठीक है। दूसरा नाभिकीय ऊर्जा न्यूक्लियर एनर्जी होती है, ठीक है। तीसरा होता है भूस्मीय ऊर्जा, ये भी जमीन के अंदर से निकलती है। न्यूक्लियर मटेरियल कहाँ से निकलते हैं, वो भी जमीन के अंदर से। अब देखो पेट्रोल भी जमीन के अंदर से निकलता है, बिल्कुल राइट बात है, लेकिन ये क्वेश्चन क्यों इतना कंफ्यूजिंग है। देखिए पेट्रोल भी जमीन के अंदर से निकलता है, बट आपको ध्यान होगा कि जमीन से अंदर से निकलता तो है बट उसको सीधे सीधे हम यूटिलाइज नहीं कर पाते हैं, यानी उसको रिफाइन करना पड़ता है, उसमें केमिकल चेंजेस लाने पड़ते हैं कुछ, तब जाके कहीं पेट्रोल को हम इस्तेमाल कर पाते हैं। तो इसलिए इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा बेटा, पेट्रोल। क्या हो जाएगा, पेट्रोल, यानी कि सी ऑप्शन राइट। नेक्स्ट देखते हैं ट्वेल्व क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा अपरंपरागत ऊर्जा का स्रोत है, यानी कन्वेंशन नहीं है, नॉन कन्वेंशनल है, ठीक है। तो कौन सा नॉन कन्वेंशनल एनर्जी का सोर्स है, लकड़ी, कोयला, गैस, ज्वार ऊर्जा। तो देखो भाई लकड़ी हमारे बुजुर्ग भी जलाते आ रहे हैं, हम भी जलाते हैं, कोयला भी यूज करते आ रहे हैं, गैस भी यूज करते आ रहे हैं, ज्वार एनर्जी जो है जिसको हम बोलते हैं टाइडल एनर्जी, ठीक है, यानी बोर्ड, कोल, गैस, ये तो हम पहले से यूज करते आ रहे हैं, सदियों से यूज करते आ रहे हैं। तो टाइडल एनर्जी यानी ज्वार भाटा वाली जो एनर्जी होती है उसको इस्तेमाल करना हमने अभी कुछ ही दशकों पहले सीखा है, तो इसलिए ट्वेल्थ का हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट अब देखते हैं थर्टीन क्वेश्चन देखते हैं। तो थर्टीन क्वेश्चन में क्या है, देखिए बेटा, भारत में ऊर्जा का प्रमुख स्रोत है। अब देखो भारत में ऊर्जा का प्रमुख स्रोत पूछा है, देखो देखो बेटा इसने क्या पूछा है, ऊर्जा का स्रोत नहीं पूछा है, क्या पूछा है, प्रमुख, यानी मेन कौन है, सबसे ज्यादा इस्तेमाल किसका करते हैं। तो देखो ऊर्जा का इस्तेमाल तो सबका करते हैं, सौर ऊर्जा का भी करते हैं, उष्मीय ऊर्जा का भी, न्यूक्लियर का, पवन का, यानी सोलर एनर्जी का भी इस्तेमाल करते हैं, थर्मल एनर्जी का भी करते हैं, विंड का भी करते हैं, और नीचे पवन एनर्जी भी आप लिख लीजिएगा, ठीक है। यहाँ पे इंग्लिश वाले में पवन एनर्जी, ठीक है, तो इसमें शायद एक कोई मिसिंग हो गया है, सौर ऊर्जा है, थर्मल उष्मीय ऊर्जा है, न्यूक्लियर ऊर्जा मिस हो गया है यहाँ पे, न्यूक्लियर ऊर्जा, ठीक है, यहाँ पे लिख नहीं पाए, न्यूक्लियर एनर्जी। तो देखिए राइट ऑप्शन हो जाएगा इसका पवन ऊर्जा, यानी विंड एनर्जी, यानी हवा से, वायु से जो आप एनर्जी बनाते हैं उसको क्या कहते हैं बेटा, उसको कहते हैं विंड एनर्जी। तो ये क्या है, ये क्या है, नॉन कन्वेंशनल सोर्स है। लेकिन अब इसने क्या पूछा था हमसे, गौर कीजिएगा, अगर वो कहता है नॉन कन्वेंशनल तो आंसर हो जाता विंड, बट इसने क्या ऊर्जा का प्रमुख स्रोत है, तो जान लीजिए हमारे भारतवर्ष में आज भी सत्तर प्रतिशत से ज्यादा एनर्जी यानी जो बिजली बनाई जा रही है वो किससे बनाई जा रही है बेटा, तो वो बनाई जा रही है हमारी किससे, वो बनाई जा रही है हमारी उष्मीय ऊर्जा से, यानी कोयला जलाकर, किससे, कोयला जलाकर उससे भाप बनाई जाती है, भाप से चलाया जाए टरबाइन। तो इसलिए राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा बेटा, बी ऑप्शन, that is ऊष्मीय ऊर्जा, that is thermal energy. तो देखिए बेटा ये कंफ्यूज करते हैं क्वेश्चन आपको बार बार, इसलिए क्वेश्चन लगाए गए हैं ये। नेक्स्ट फोर्टीन क्वेश्चन, जो ईंधन भूगर्भ से प्राप्त होता है उसे कहते हैं, यानी जमीन के अंदर से, जमीन के गर्भ से, जमीन के अंदर से जो प्राप्त होते हैं उन फ्यूल्स को कहते हैं। The fuels which are obtained from earth are called, उनको क्या कहा जाता है, ठीक है, तो उनको क्या कहा जाता है बेटा, उनको कहा जाता है बेटा फॉसिल फ्यूल। क्या कहा जाता है, fossil, that is C option is right, ठीक है, ठीक है, क्या हो जाएगा यहाँ पे, C option is right, that is fossil fuel. अब देखो यहाँ पे इसके हिसाब से सी हो रहा है, इसके हिसाब से डी हो रहा है, कोई नहीं, जब हम आपको pdf प्रोवाइड कराएंगे तो आंसर हो जाएगा इसका फॉसिल फ्यूल। आपको ध्यान रखना है क्या हो जाएगा बेटा, फॉसिल फ्यूल हो जाएगा। चलिए, तो जब pdf प्रोवाइड कराएंगे telegram चैनल पे हमारे pdf अवेलेबल हो जाएगी, जैसे ही वीडियो आएगा उसके बाद विद इन ट्वेंटी फोर आवर्स आपको answer key के साथ pdf मिल जाएगी हमारे पढ़ाई लिखाई telegram चैनल से। तो चलिए फोर्टीन का हो गया हमारा डी, ठीक है, हिंदी के अनुसार चलें तो डी है, इसके अनुसार सी है, यानी फॉसिल फ्यूल। चलिए, हो जाता है कभी कभी टाइपिंग में। निम्न को मिलाइए, ठीक है, निम्नलिखित को मिलाना, मैच the followings. देखिए क्या है, ओवरा तथा हरदुआगंज शक्ति संयंत्र, यानी कुछ पावर प्लांट्स दिए हैं, आपको उनकी लोकेशन मैच करानी है, यानी कौन सा पावर प्लांट कहाँ पे लोकेट है। तो देखिए क्या है, ओबरा तथा हरदुआगंज ये कहाँ पे है, नेवेली कहाँ पे है, कोरबा कहाँ पे है, ठीक है। तो ओबरा, हरदुआगंज, नेवेली, कोबरा, ठीक है, कोरबा, कोबरा नहीं है कोरबा है, ठीक है। तो चलिए देखिए ओबरा तथा हरदुआगंज ये दोनों कहाँ पे हैं, तो बेटा ये हैं आपके उत्तर प्रदेश में। नेवेली कहाँ पे है, तो देखते हैं नेवेली कहाँ पे, तो नेवेली है बेटा तमिलनाडु में, और कोरबा कहाँ पे, तो कोरबा है बेटा मध्य प्रदेश में। तो चलिए, तो राइट ऑप्शन तलाशते हैं, ए का वन, तो ए का वन यहाँ पे भी है, ए का वन यहाँ पे भी। अब देखते हैं बी का क्या है, नेवेली, तो इसका क्या है तीसरा, यानी तमिलनाडु, तो बी का तीसरा कहाँ पे बेटा, यहाँ पे है, तो इसलिए first option is the right choice. तो फिफ्टीन का हो जाएगा बेटा ए। चलिए, विद्युत जनित्र बदलता है, जो विद्युत जनरेटर होता है, इलेक्ट्रिक जनरेटर होता है, तो वो क्या काम करता है, क्या फंक्शन होता है बेटा इलेक्ट्रिक जनरेटर का, तो वो कन्वर्ट करता है, किस चीज को कन्वर्ट करता है, तो कह रहा है विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में, विद्युत ऊर्जा को ऊष्मीय ऊर्जा में, ऊष्मीय ऊर्जा को विद्युत में, यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में। तो ऐसे ऑप्शन दिए गए, electrical energy into mechanical, electrical energy into thermal energy, thermal energy into electrical energy, mechanical energy into electrical energy. तो आप देखिए जो आपका जनरेटर होता है, हम वो किससे घुमाते हैं, उसको एक इंजन से अटैच कर देते हैं, या कभी कभी ट्रैक्टर से, गाड़ियों में भी, बस ट्रक में भी आपका जनरेटर लगा होता है, इलेक्ट्रिकल जनरेटर लगा होता है जिसको डायनामो बोलते हैं। तो आप जान लीजिए उसको हम रोटेट कराते हैं, घुमाते हैं, यानी कि मैकेनिकल एनर्जी देते हैं और बदले में हमको देता है वो इलेक्ट्रिकल एनर्जी, बिजली बना के देता है, ठीक है। तो ये मैकेनिकल एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में, यानी कि यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में कन्वर्ट करता है। तो राइट ऑप्शन हो जाएगा डी। चलिए, नेक्स्ट देखते हैं, सूर्य तथा चंद्रमा के सम्मिलित प्रभाव से उत्पन्न होने वाली ज्वार ऊर्जा से विद्युत ऊर्जा का उत्पादन करने के लिए ज्वार तथा भाटा के तलों का न्यूनतम अंतर होना चाहिए। अब देखिए क्वेश्चन अपने आप में इतना बड़ा है, इंग्लिश वाले के लिए भी पढ़ दे रहे हैं। The tidal energy which is generated due to combined effect of sun and moon, the minimum difference between level of high tides and low tides. देखो बेटा, अब आप ध्यान से समझिए क्वेश्चन को। देखिए कभी कभी क्या होता है, कुछ क्वेश्चन की लैंग्वेज इतनी ज़्यादा होती है कि हम उसमें बहुत ज़्यादा समय गवा देते हैं, ठीक है, और उनका मतलब निकालने लग जाते हैं। तो आप समझिए तो क्या कह रहा है, सूर्य तथा चंद्रमा के सम्मिलित प्रभाव, यानी सूर्य तथा चंद्रमा दोनों के कारण उत्पन्न होने वाली ज्वार ऊर्जा। तो उसने कहा है कि ज्वार ऊर्जा है जो सूर्य तथा चंद्रमा के दोनों के इफेक्ट के कारण प्रोड्यूस होती है, बनती है, जनरेट होती है। तो होने दो, उसने हमसे क्या नई बात कही है, ठीक है। वाली ज्वार ऊर्जा से विद्युत ऊर्जा का उत्पादन करने के लिए, यानी उस ज्वार ऊर्जा से विद्युत ऊर्जा का उत्पादन करना, प्रोडक्शन अगर करना है तो ज्वार भाटा के तलों का न्यूनतम अंतर हो अंतर होना चाहिए, डिफरेंस। तो देखो बेटा, ज्वार क्या होता है, हाई टाइड्स होते हैं। ज्वार को क्या बोला जाता है, हाई टाइड, यानी जब वो लहरें ऊपर उठती है तो उसको हाई टाइड्स या ज्वार बोलते हैं, जब लहरें नीचे जाती है तो उसको भाटा बोलते हैं, लो टाइड। तो पूछ रहा है कि ज्वार और भाटा के तलों का अंतर जो है, यानी उनमें जो डिफरेंस होना चाहिए, मिनिमम कितनी हाइट का डिफरेंस होना चाहिए ताकि इलेक्ट्रिसिटी जनरेट होना शुरू हो जाए, ठीक है। अब ज्वार भाटा कहाँ से आता है, सूर्य से, चंद्रमा के इफेक्ट से, पृथ्वी के तीनों के इफेक्ट से आता है, उससे हमें क्या लेना देना, ठीक है। तो अभी इसने क्वेश्चन के लिहाज से हमें क्या देखना है, ज्वार और भाटा के तलों का डिफरेंस कितना होना चाहिए। तो राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा, देखिए पहले देख लीजिए ऑप्शन क्या है। तो ये है आपका five metre, ten metre, fifteen metre और आपका क्या है ट्वेंटी मीटर। तो देखिए बेटा राइट ऑप्शन हो जाएगा फाइव मीटर, यानी कम से कम पांच मीटर का अंतर होना चाहिए तो ज्वार भाटा से बिजली बनाई जा सकती है उससे टरबाइन को चला के। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, निम्न को मिलाइए, मैच ऑफ the followings. देखिए क्या है, फिर से वही चीज, डाक पत्थर विद्युत परियोजना, रिहंद बांध तथा रामगंगा, यानी कुछ डैम दिए हैं, ठीक है, हाइड्रल पावर प्लांट्स दिए हुए हैं, यानी बिजली घर दिए हैं जो कि पानी से बिजली बनाते हैं। पिछली बार थर्मल उष्मा से, कोयले से ऊर्जा बनाने वाले दिए थे, अब इनको आपको लोकेशन से मैच कराना है, यानी कि कौन सा कहाँ पे है। तो मैं आपको बता दूं भाखड़ा नांगल, तो देखो भांगड़ा कहाँ पे होता है बेटा, ऐसे याद रख सकते हैं, भांगड़ा कहाँ होता है बेटा, भांगड़ा होता है पंजाब में, तो ध्यान हो गया भाखड़ा नांगल, ठीक है। तो ये रहा भाखड़ा नांगल, भांगड़ा कहाँ होता है, पंजाब में, ठीक। उसके बाद डाक पत्थर, पत्थर कहाँ पाए जाते हैं बेटा, पत्थर पाए जाते हैं पहाड़ पे, पहाड़ कहाँ पे है, देहरादून में, ठीक है। तो डाक पत्थर, पत्थर कहाँ पे, देखो कहाँ पे है बेटा, देहरादून में, ठीक, इस तरह से याद हो गया। और रिहंद बांध तथा रामगंगा, रामगंगा तो गंगा कहाँ बैठी, उत्तर प्रदेश में बहती है बेटा, ठीक है। तो ये हो गया आपका। राम कहाँ पे है, राम कहाँ पे है, अयोध्या में, उत्तर प्रदेश में, इस तरह से याद कर सकते हो। तो ये हो गया आपका राइट ऑप्शन, यानी कि ए पहले वाले का हो जाएगा टू, यानी ए का हो गया टू, तो देखो पहला भी हो सकता है दूसरा भी हो सकता है, ठीक। फिर बी पे चलते हैं, बी का क्या है थ्री, बी का क्या है बेटा थ्री, तो ये हो गया आपका पहला वाला राइट ऑप्शन, इस तरह से। चलिए सोलर पैनल में प्रयोग होता है, जो सोलर पैनल होता है बेटा उसमें किस चीज़ का प्रयोग होता है? अब बेटा सोलर पैनल में सब चीज़ का यूज होता है, वायर भी लगे होते हैं, सिलिकॉन भी लगे होते हैं, बहुत सारी चीज़ें लगी होती हैं। तो देखो कह रहा है अर्धचालक, सुचालक, कुचालक, कोई नहीं, यानी कि semiconductor, conductor, insulator, none of these. तो बेटा उसमें सबसे ज़्यादा यानी जो पैनल्स बनाए जाते हैं उन पैनल्स में सबसे ज़्यादा इस्तेमाल किसका होता है? सेमीकंडक्टर का, यानी कि अर्धचालक का इस्तेमाल होता है। तो नाइनटीन का हो जाएगा बेटा A option is right choice. चलिए, निम्न में से कौन सी सौर ऊर्जा प्राप्त करने की विधि है? यानी कि सौर ऊर्जा हम कैसे प्राप्त कर सकते हैं? भाई सूर्य से किरणें आती हैं, ठीक है, तो which is the method of getting solar energy. तो यानी सूर्य से जो किरणें आती हैं उनको इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट करते हैं, तो किस विधि से, किन किन तरीकों से कर सकते हैं? तो कह रहा है ग्लास लेंस विधि यानी कांच लेंस विधि, रिफ्लेक्शन मेथड यानी परावर्तक विधि, बोथ ए एंड बी यानी दोनों हो जाएंगे, नन ऑफ these. तो राइट ऑप्शन हो जाएगा बेटा बोथ ए एंड बी, दोनों ये विधि होती है, आपको नोट्स में बताई गई थी, जिनके पास नोट्स अवेलेबल नहीं है हमारे telegram चैनल से जाके वहां से आप डाउनलोड कर सकते हैं, पढ़ाई लिखाई telegram चैनल। आइए <clears throat> ऊर्जा की दर को कहते हैं, ठीक है। तो देखो बेटा कार्य करने की क्षमता जो होती है उसको कहते थे ऊर्जा, ये क्वेश्चन हम कर चुके हैं। वो ऊर्जा की दर यानी प्रति सेकंड जो कार्य हो रहा है, जो ऊर्जा जनरेट हो रही है उसको हम क्या कहते हैं बेटा? देखो कार्य कहते हैं कि बल कहते हैं कि शक्ति कहते हैं, कोई नहीं। तो राइट ऑप्शन हो जाएगा बेटा शक्ति यानी पावर। तो आप जान लीजिए पावर का जो फॉर्मूला होता है एनर्जी डिवाइड बाई, यानी कि ऊर्जा प्रोडक्शन की जो दर होती है उसको क्या कहते हैं बेटा? उसको कहते हैं आप शक्ति। तो यानी कि the rate of energy is called क्या बेटा? पावर, ठीक है, क्या कहा जाएगा? पावर, यानी कि वर्क नहीं कहते, फोर्स नहीं कहते, और इसको कहते हैं क्या? पावर। तो इक्कीस का हो जाएगा बेटा सी ऑप्शन करेक्ट। नेक्स्ट, उपयुक्त भूमि में गैस कुएं डॉट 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 इतने किलोमीटर तक भेदन करके बनाए जाते हैं, यानी कि गैस वेल जो यानी गैस निकालने के जो कुएं खोदे जाते हैं, डिग मतलब खोलना, अप टू कितनी गहराई तक खोदे जाते हैं, कितने किलोमीटर की गहराई तक खोदे जाते हैं? तो कह रहा है कि तीन से चार किलोमीटर की गहराई तक, दस से बीस, बीस से तीस और तीस से चालीस, कितने किलोमीटर की गहराई तक खोदते हैं? तो राइट ऑप्शन हो जाएगा बेटा लगभग लगभग तीन से चार किलोमीटर तक की गहराई तक खोदोगे तो आपको गैस मिल जाएगी, अवेलेबल हो जाएगी। लेकिन ध्यान रखना हर जगह नहीं मिलती है बेटा, उसने लिखा हुआ बेटा क्या, उपयुक्त, ठीक है, उपयुक्त जगह पर खोदोगे तभी मिलेगी, ऐसा नहीं कहीं भी खोद दो। चलिए, पृथ्वी के प्रति वर्ग मीटर क्षेत्रफल यानी जो पृथ्वी हमारी जमीन है उसका अगर एक वर्ग मीटर यानी कि एक मीटर लंबाई एक मीटर चौड़ाई इस तरह से इतना एरिया ले लिया जाए, एक मीटर लंबाई एक मीटर चौड़ाई इतना एरिया ले लिया जाए, तो यहाँ पे अगर सोलर पैनल लगा दिया जाए, क्या लगा दिया जाए बेटा? सोलर पैनल लगा दिया जाए, तो कह रहा है कि उससे कितनी सोलर एनर्जी आपको मिलने जाने वाली है, यानी per kilometre square of earth, per kilometre square में इन किलोवाट, कितने किलोवाट एनर्जी आपको सोलर एनर्जी मिल जाएगी बेटा? तो कह रहा है कि एक दो तीन चार, कितनी मिलेगी बेटा? तो राइट ऑप्शन हो जाएगा यहाँ पे क्या, ए, that is twenty three का हो जाएगा ए ऑप्शन, यानी एक किलोवाट एनर्जी आपको मिल जाएगी। चलिए, प्रकाश संश्लेषण द्वारा की उत्पत्ति होती है, यानी फोटोसिंथेसिस प्रोड्यूसेस, फोटोसिंथेसिस जो प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया, उससे हमें क्या मिलता है? तो राइट ऑप्शन देखते हैं, चौबीस का क्या हो जाएगा बेटा? बायोमास, ठीक है, पानी, वायु, कोयला। तो देखो बेटा मिलता क्या? ऑक्सीजन मिलती है, तो ऑक्सीजन तो है नहीं ऑप्शन में, ठीक है। तो आप समझिए अगर ऑक्सीजन होती तो सबसे पहला राइट चॉइस क्या हो जाता है हमारा बेटा? ऑक्सीजन हो जाती है। लेकिन हम यहाँ पे ईंधन पढ़ रहे हैं, ठीक है, तो बेटा चैप्टर का नाम क्या है? ईंधन। तो यहाँ पे राइट ऑप्शन हो जाएगा बायोमास। क्या हो जाएगा बेटा? बायोमास। पेड़ पौधे के तने हैं, फल हैं, पत्तियां, ये सब मिलते हैं, तो ये सब क्या होते हैं बेटा? बायोमास होते हैं। चलिए पच्चीस, सम्मिलन तथा विखंडन किस ऊर्जा के स्रोत हैं? तो यानी कि सम्मिलन यानी कि फ्यूजन जिसको बोला जाता है और विखंडन जिसको बोला जाता है fission, are the source of which type of energy, यानी ये किस टाइप की एनर्जी के सोर्स हैं? तो जल ऊर्जा यानी वाटर एनर्जी, पवन ऊर्जा यानी विंड एनर्जी, न्यूक्लियर एनर्जी यानी कि न्यूक्लियर एनर्जी हो गई आपकी, और सभी। तो बेटा ध्यान रखिएगा ये न्यूक्लियर एनर्जी के सोर्स हैं, किसके हैं बेटा? न्यूक्लियर एनर्जी के। तो पच्चीस का हो जाएगा बेटा सी ऑप्शन। नेक्स्ट छब्बीस, वह पदार्थ जो अपनी आंतरिक ऊर्जा को ऊष्मा ऊर्जा में बदलता है कहलाता है। यानी कोई पदार्थ है, कोई सब्सटेंस है, ठीक है, और उसकी इंटरनल एनर्जी, देखिए हम सभी जानते हैं कि अगर हम दो दिन तक खाना ना खाएं तो ऐसा थोड़ी ना कि भाई मर जाएंगे, ठीक है, यानी हमारे शरीर में जो एनर्जी स्टोर है, जो इंटरनल एनर्जी, आंतरिक ऊर्जा है, वो खर्च होती रहेगी, धीरे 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 खर्च होती रहेगी, तब जाके कहीं आप मृत्यु को प्राप्त होंगे। यानी कि कुछ दिनों तक हम अपने शरीर की इंटरनल एनर्जी का यूज करके जीवित रह सकते हैं। तो कह रहा है कि ये जो पदार्थ होता है, जो सब्सटेंस होता है, अपनी इंटरनल एनर्जी को खर्च करके, ठीक है, इनटू हीट, और उसको किस में बदल देता है? हीट एनर्जी में बदल देता है। तो उस पदार्थ को क्या कहते हैं? तो बेटा ईंधन कहते हैं, द्रव कहते हैं, ठोस कहते हैं, गैस। तो ठोस द्रव गैस की क्या बात है बेटा? तो ये तो तीन तो अवस्थाएं हैं। ठोस द्रव गैस क्या होती है? तो अवस्थाएं होती है। तो ईंधन यानी ईंधन को जलाने पर क्या होता है? भाई पेट्रोल है तो वो जलेगा, उसकी एनर्जी नष्ट हो जाएगी और क्या मिलेगा हमें? हीट मिलती है, तो उसको कहते हैं बेटा ईंधन, that is fuel. चलिए, प्राकृतिक ईंधन को कहते हैं, जो नेचुरल फ्यूल होते हैं उनको क्या कहा जाता है बेटा? तृतीयक ईंधन यानी टर्सरी फ्यूल, द्वितीयक ईंधन यानी सेकेंडरी, प्राथमिक यानी प्राइमरी, यानी प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्सरी या आर्टिफिशियल फ्यूल। तो प्राकृतिक ईंधन हमेशा कहलाते हैं बेटा क्या? प्राथमिक ईंधन यानी प्राइमरी फ्यूल कहलाते हैं। नेक्स्ट अट्ठाईस, प्राकृतिक रूप से प्राप्त पदार्थ का प्रयोग करके कृत्रिम रूप से तैयार किया जाता है। अब देखो कितना कंफ्यूजिंग क्वेश्चन, उसने कितना कंफ्यूज करने की कोशिश की है। कह रहा कि प्राकृतिक रूप से प्राप्त यानी प्रकृति से जो पदार्थ मिलते हैं, अब उनका क्या कर रहा है, उनका प्रयोग करके उनका इस्तेमाल कर रहा है, कृत्रिम रूप से तैयार किया जाता है कहलाते हैं। ठीक है, प्रकृति से तो नेचुरल रूप से आपने पदार्थ लिया, लेकिन उसको कृत्रिम मानव ने चेंज किया, उसको तैयार किया, तो इस प्रकार से जो ईंधन बना, the fuels which are artificially made, जो कि आर्टिफिशियली बनाए जाते हैं with the use of natural, यानी नेचुरल पदार्थ का इस्तेमाल करके आर्टिफिशियल तरीके से बनाए जाते हैं। तो देखो तो आप देखो कि प्राकृतिक, अगर सोचने वाली बात है, आपको दिखेगा प्राकृतिक रूप तो शायद आप प्राकृतिक मार दो तुरंत, ठीक है। तो इसलिए एग्जामिनर कंफ्यूज करता है कभी कभी आपको। तो देखो तो क्या कह रहा है भाई, प्रकृति से सभी पदार्थ मिलते हैं, ठीक है। अब उनका यूज आप मैन मेड यानी मानव का हस्तक्षेप हस्तक्षेप जब उसमें हो जाता है, इन्फ्लुएंस हो जाता है, तो उसको क्या कहते हैं बेटा, कृत्रिम ईंधन। क्या कहते हैं उनको? कृत्रिम ईंधन कहा जाता है, that is artificial fuel. Twenty nine, graphite रूप है, ग्रेफाइट किसका रूप है भाई? Graphite is the form of, किसका फॉर्म है? पेट्रोल का, गैस का, डीजल का या कोयले का, ठीक है, यानी कोल का। तो ये बेटा फ्यूल किसका है? तो ये है आपका कोयले का एक रूप होता है ग्रेफाइट, ठीक है। ग्रेफाइट जो आपकी पेंसिल में होता है जिससे हम लिखते हैं, तो वो किसकी फॉर्म होती है? वो कोयले की एक फॉर्म होती है। चलिए थर्टी, निम्न में से कौन सा प्राकृतिक ईंधन है? Which one of the is natural fuel? इनमें से कौन सा एक नेचुरल फ्यूल है? तो देखो बेटा पेट्रोल है कि डीजल है, केरोसिन ऑयल, ठीक है, जिसको मिट्टी का तेल भी बोला जाता है, पेट्रोलियम, ठीक है। तो देखिए बेटा ध्यान करिए, पेट्रोल जमीन से निकलता है लेकिन उसको रिफाइन करना पड़ता है, डीजल को भी, केरोसिन को भी, मिट्टी के तेल को भी। बट पेट्रोलियम, देखो बेटा पेट्रोल और पेट्रोलियम में अंतर है। यहाँ पे पेट्रोल लिखा है, यहाँ पे लिखा है पेट्रोलियम, ठीक है। दोनों में क्या है? पेट्रोलियम वो पदार्थ होते हैं जो जमीन के अंदर से निकलते हैं, उनको कहते हैं पेट्रोलियम। उनको रिफाइन करके तब पेट्रोल, डीजल और केरोसिन। तो देखो इसलिए, और गधे देखो क्या किया एग्जामिनर ने, ठीक है, पेट्रोल को सबसे पहला ऑप्शन भी रख दिया, ठीक है। तो ध्यान रखना है, petroleum is the right option. Next, निम्न में से कौन सा एक परंपरागत ईंधन का स्रोत है, यानी which of the following, ठीक है, यहाँ पे स्पेलिंग शायद इसकी गड़बड़ हो गई है, ठीक है, तो इसको करेक्ट कर लेंगे। चलिए, तो इसमें क्या है, which of the following is a conventional fuel, यानी कौन सा परंपरागत ईंधन का स्रोत है। तो देखो परंपरागत का मतलब है जो सदियों से हम यूज कर रहे हैं, हमारे पापा जी, हमारे दादाजी, माता पिता, दादाजी, दादाजी, ठीक है, दादा दादी जी या उनके भी पहले बुजुर्ग इस्तेमाल करते चले आ रहे हैं। तो ऐसा कौन सा है? तो सोलर जी नहीं, सोलर तो अभी हमने कुछ वर्षों से ही बहुत ज़्यादा फोकस किया गया है इस पर, तो सोलर तो नहीं हो सकता। विंड एनर्जी का इस्तेमाल नहीं करते आ रहे थे, टाइडल एनर्जी का इस्तेमाल नहीं करते, किसका करते? लकड़ी। लकड़ी तो जब से मानव सभ्यता आई है तब से हम लकड़ी को ईंधन के रूप में इस्तेमाल करते आ रहे हैं। तो ये हो गया हमारा परंपरागत यानी conventional fuel. Next thirty two, Bharat में आज की खपत दर के अनुसार लगभग कितने वर्षों तक का कोयला भंडार है? फॉर how many years, यानी कितने सालों तक इन इंडिया, भारत में coal resources are available as per today's consumption rate, यानी जिस रेट से, जिस दर से हम कोयले को खर्च करते जा रहे हैं उस दर से देखा जाए तो कितने सालों तक ये कोयला हमारा चलने वाला है। तो उस, ठीक है, तो कह रहा है कि सौ सालों तक, पाँच सौ सालों तक, नौ सौ सालों तक या अठारह सौ सालों तक, ठीक है। तो यानी कि इसका जो अनुमान लगाया जा रहा है तो वो लगभग ये माना जा रहा है भाई जिस रेट से आज खर्च कर रहे हैं तो उस लिहाज से देखा जाए तो नौ सौ सालों तक ये कोयला चलने वाला है। लेकिन हमने अगर ये दर बढ़ा दी, ज़्यादा तेजी से खर्च करने लगे तो हो सकता है कम टाइम में खर्च हो जाए, और इसको धीरे अगर हमने कर दिया तो हो सकता है और भी सालों तक ये चले। चलिए तैंतीस, निम्न में से कौन बाकी से भिन्न है? तो कह रहा है कि कौन सा बाकी से अलग है, which is different from the rest, बाकी से कौन सा भिन्न है? रानीगंज, बोकारो, झरिया, मुंबई। तो आप जान लीजिए रानीगंज, बोकारो, झरिया ये सब कोयले की खदानें हैं। यहाँ कोयला प्रचुर मात्रा में पाया जाता है, लेकिन मुंबई में नहीं पाया जाता प्रचुर मात्रा में। तो राइट ऑप्शन हो जाएगा मुंबई। चलिए, ईंधन निकलने के निकालने के लिए खोदे जाने, ठीक है, निकलने लिखा है यहाँ पे, क्या हो जाएगा? निकालने के लिए, ठीक है। ईंधन निकालने के लिए खोदे जाने वाले कुओं से सर्वप्रथम बाहर आता है, यानी जो हम कुएं खोदते हैं पेट्रोल निकालने के लिए, डीजल इत्यादि वगैरह जितने भी ईंधन उनको निकालने के लिए, तो which one of come out from the well dig for fuels, यानी सबसे पहले बाहर कौन सी चीज आती है जब कुएं खोदे जाते हैं? तो कह रहा है कि पेट्रोल बाहर आता है, डीजल बाहर आता है, केरोसिन बाहर आता है, गैस बाहर आती है। तो बेटा सबसे पहले बाहर क्या आता है? बेटा सबसे पहले बाहर आता है गैस। क्या आता है? गैस। तो थर्टी फोर का हो जाएगा बेटा D option is right choice. चलिए, पेट्रोल, डीजल इत्यादि किस तरीके द्वारा प्राप्त किए जाते हैं? तो कह रहा है कि petrol, diesels and others are obtain by which method, यानी किस तरीके का उपयोग करके हम इनको प्राप्त करते हैं। तो कह रहा है कि सौ डिग्री तक गर्म करके, by heating up to hundred degree, उबाल कर उनको उबाल के ये मिलता है बाय बॉयलिंग, भंजक आसवन द्वारा यानी बाय फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन द्वारा, बायोडिग्रेडेशन द्वारा यानी बाय बायोडिग्रेडेशन प्रोसेस। तो आप जान लीजिए, तो ये सब किससे प्राप्त होते हैं बेटा? भंजक आसवन से प्राप्त होते हैं। तो पैंतीस का हो जाएगा बेटा C option is the right choice. चलिए, ईंधन के भंजक आसवन द्वारा सबसे अंत में प्राप्त होने वाला पदार्थ है, यानी कि जो ईंधन को रेक्टिफाई करने की जो चीजें हैं, जो प्रोसेस है, तो कह रहा है which one is obtain in the end of the fractional distillation of the fuel, यानी सबसे लास्ट में फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन जो प्रोसेस है इसके सबसे लास्ट में कौन सा पदार्थ आपको मिलता है? तो कह रहा है पेट्रोल, स्नेहक यानी लुब्रिकेटिंग ऑयल, केरोसिन और डीजल। तो कौन सा पदार्थ हमसे सबसे लास्ट में मिलने वाला है? तो छत्तीस का राइट आंसर हो जाएगा बेटा बी, that is स्नेहक, यानी कि लुब्रिकेटिंग ऑयल, मोबिल ऑयल जिसको हम नॉर्मल भाषा में बात करें तो बोला जाता है, तो ये लुब्रिकेटिंग ऑयल सबसे लास्ट में आपको मिलता है। सैंतीस, द्रव ईंधनों में निम्न में से कौन सा गुण नहीं होना चाहिए? जो द्रव ईंधन होते हैं, तरल ईंधन होते हैं, उनमें कौन सा कैरेक्टरिस्टिक गुण नहीं होना चाहिए? तो देखो बेटा ये ध्यान कर लेना कि कौन सा नहीं होना चाहिए। तो which should not be characteristic of liquid fuel, ठीक है, लिक्विड फ्यूल की कौन सी कैरेक्टरिस्टिक इसमें से नहीं होनी चाहिए? कह रहा अधिक ऑक्टेन संख्या यानी मोर ऑक्टेन नंबर, कम बाष्पशीलता यानी लेस वोलेटिलिटी, कम उसमें मान, लो कैलोरीफिक वैल्यू। तो बेटा हम तो चाहते हैं ईंधन से क्या वो ज्यादा से ज्यादा जलने पर ज्यादा ज्यादा उसमें दे, तो कह रहा है कम उसमें मान, भाई कम उसमें मान का हम क्या करेंगे? तो कौन सा नहीं होना चाहिए? कम उसमें मान नहीं होना चाहिए, ज्यादा होना चाहिए, ठीक है, तो कम उसमें मान ये हो जाएगा हमारा राइट ऑप्शन। चलिए, ईंधनों में एडिटिव्स मिलाए जाते हैं। तो देखो ईंधन होते हैं जैसे पेट्रोल होता है, डीजल होता है, आप लोगों ने अक्सर देखा होगा, ठीक है, कि जब क्या होता है बेटा, जो हमारा डीजल होता है, ठीक है, डीजल वाली गाड़ियां होती है, आपने देखा होगा पेट्रोल वगैरह तेल भराने आप जाते हैं तो कभी कभी वो पाउच होते हैं, टू टी फोर्टी वाले पाउच होते हैं, तो आपके फ्यूल के टैंक में गिरा देते हैं, पाउच मिला देते हैं, मिक्सअप कर देते हैं, तो उनको क्या बोला जाता है बेटा, एडिटिव्स बोला जाता है, ठीक है। एक तो ये हो गया, तो ये मोबिल ऑयल होता है बेसिकली, क्या होता है मोबिल ऑयल। और भी, ठीक है, ये तो मोबिल ऑयल हो गया, वो लुब्रिकेशन के लिए मिलाया जाता है। साथ ही साथ ये भी ध्यान रखना है, पेट्रोल डीजल में बिल्कुल प्योर नहीं होता, उसमें कुछ एडिटिव्स डिजायर्ड प्रॉपर्टी जो आप चाहते हैं, जैसी क्वालिटीज चाहते हैं वो मिला दिए जाते हैं। क्यों? तो कह रहा है उसमें मान बढ़ाने के लिए, तो यहाँ पे ठीक है, ये इसको काट देते हैं, उसमें मान बढ़ाने के लिए टू इंक्रीज कैलोरिफिक वैल्यू, जल्दी जलाने के लिए टू बर्न फास्ट, ठीक है, फास्टली, ठीक है, टू बर्न फास्टली, भारी बनाने के लिए, उनको हैवी बनाने के लिए, वांछित गुण प्राप्त करने के लिए, ध्यान हो जाएगा ये करेगा कि वांछित गुण प्राप्त करने के लिए। चलिए, एक सौ पचहत्तर से तीन सौ पचास डिग्री सेंटीग्रेड पर प्राप्त होने वाला ईंधन है। जब फ्रैक्शन डिस्टिलेशन कर रहे होते हैं पेट्रोल, डीजल, केरोसिन वगैरह इनका, तो एक सौ पचहत्तर से तीन सौ पचास डिग्री सेंटीग्रेड तापमान पर लगभग कौन सी चीज आपको प्राप्त होने वाली है? तो कह रहा है कि डीजल है, पेट्रोल है, ठीक है, केरोसिन है या स्नेहक है। तो उनतालीस का हो जाएगा बेटा right option A, that is diesel. क्या हो जाएगा बेटा? डीजल। एक सौ पचहत्तर से तीन सौ पचास के बीच मिलता क्या है आपको, क्या मिलता है बेटा आपको मिलता है डीजल। ओ हाँ, ये देखिए यहाँ पे एक सौ पचहत्तर तीन सौ पचास लिखा और यहाँ पे लिखा एक सौ पचास से तीन सौ, कितना लिखा है बेटा? एक सौ पचास से तीन सौ। तो आप ध्यान कर लेंगे, कहीं कहीं पे एक सौ पचहत्तर से तीन सौ पचास लिखा होता है, कहीं कहीं पे एक सौ पचास से तीन सौ लिखा होता है। तो इसको राइट जो हमने यहाँ पे कंटेंट डाला है वो लिखा है एक सौ पचास से तीन थ्री हंड्रेड, ठीक है। तो आप ध्यान करिएगा ये एक सौ पचास से तीन सौ, जब हम pdf आपको देंगे तो करेक्शन करके आपको pdf मिल जाएगी। <clears throat> नेक्स्ट, इसका उपयोग विद्युत जनरेटर, लैंप, भट्टियों इत्यादि में किया जाता है। It is used in electric generators, lamp, furnaces. भट्टी जलाने के लिए, लैंप जलाने के लिए करते हैं। तो आप जान लीजिए घरों में जो लैंप यूज हुआ करते थे, हालांकि आप तो सब इलेक्ट्रिफिकेशन हो गया सब जगह का, लेकिन पहले जो लैंप वगैरह यूज करते, भट्टी वगैरह चला करती थी, तो उसमें किस चीज़ का इस्तेमाल करते थे? डीजल का, केरोसिन का, पेट्रोल का या स्नेहक का? तो सही ऑप्शन हो जाएगा केरोसिन ऑयल का। आज भी करते हैं बेटा, ठीक है। निम्न में से किसका ऊष्मामान उच्च होता है, यानी जलने पर सबसे ज्यादा ऊष्मा निम्न में से कौन देगा, यानी which one of the following have higher calorific value, यानी एक किलोग्राम को अगर जलाया जाए तो कौन ज्यादा ऊष्मा देगा? तो ठोस यानी कि सॉलिड देगा, द्रव देगा, लिक्विड, गैस देगा या बाष्प वेपर देगा। तो राइट ऑप्शन हो जाएगा गैस। तो देखिए बेटा सॉलिड लिक्विड, अगर सेम फ्यूल, फ्यूल सेम है वो सॉलिड स्टेट में, सेम फ्यूल है लिक्विड अमाउंट में, सेम फ्यूल है वो गैस की अवस्था में, वेट भी सेम मान लो, ठीक है। तो ऐसी अवस्था की बात की, यानी बाकी चीज सेम रखी जाए, केवल स्टेट, ठीक है, उसकी स्टेट परिवर्तित की जाए तो उस टाइम पे गैस ज्यादा आपको एनर्जी देने वाली है। चलिए सी एन जी का अर्थ है बेटा, अब ये तो बेसिक एक जनरल नॉलेज का क्वेश्चन आ गया। C N G, meaning of C N G is compressed natural gas, द्रवित पेट्रोलियम गैस, पाइप नेचुरल गैस या द्रवित नेचुरल गैस, ठीक है। तो राइट ऑप्शन हो जाएगा बेटा कंप्रेस्ड नेचुरल गैस, ठीक है, C N G. Next, L P G का अर्थ होता है बेटा, meaning of L P G is, ठीक है, तो एल पी जी की फुल फॉर्म मैं बता दे रहा हूं आपको, लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस। क्या होती है बेटा? Liquefied petroleum gas, that is B option is right. Next, P N G का, ये आपके लिए क्वेश्चन नया हो सकता है थोड़ा, पी एन जी का फुल फॉर्म क्या होती है, ठीक है। तो देखिए बेटा पी एन जी की फुल फॉर्म होती है पाइप नेचुरल गैस। तो देखो आपने देखा होगा बड़े बड़े शहरों में जो, ठीक है, आप कह सकते हैं कि जो बड़े शहर होते हैं जैसे कि दिल्ली, मुंबई वगैरह, तो हालांकि अब छोटे शहरों में भी थोड़ा आनी शुरू हो गई है, तो पाइप के थ्रू घरों में गैस सप्लाई की जाती है, तो उसको बोला जाता है पाइप्ड नेचुरल गैस। नेक्स्ट, घरों में खाना बनाने के लिए प्रयुक्त होने वाली गैस है। घरों में जो खाना बनाते हैं, सिलेंडर रखा होता है हमारे घरों में, वहां पे जो गैस यूज होती है तो उसमें कौन सी गैस का इस्तेमाल होता है, आपने क्या कभी सोचा है? नहीं तो देखो बेटा क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ सकता है। तो राइट ऑप्शन हो जाएगा बेटा एल पी जी। आप एल पी जी के सिलेंडर लाते हैं इसलिए क्वेश्चन रखा गया बेटा। एल पी जी की फुल फॉर्म तो पढ़ ली, लेकिन आप खुद सोचिए वहां पे एल पी जी यूज होती है, यानी आपके सिलेंडर में जो गैस भरी होती है वो लिक्विड की फॉर्म में भरी होती है, द्रवित पेट्रोलियम गैस, ठीक है, यानी लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस। चलिए छियालीस, प्रदीपन गैस जो कि उजाला करने के लिए प्रयोग की जाती है को कहते हैं illuminating gas which is used for illumination is called, यानी कि उजाला प्रकाश करने के लिए, रोशनी करने के लिए जो गैस यूज होती है उसको क्या कहते हैं बेटा? कोल गैस कहते हैं, कोक ओवन गैस कहते हैं, जल या नीली गैस कहते हैं, या कहते हैं उसको प्रोड्यूसर गैस। तो सही राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा बेटा? राइट ऑप्शन हो जाएगा आपका B, that is coke oven gas. चलिए, कांच गलाने वाली भट्टियों में, यानी देखो कांच टूट जाता है तो कचरे वाले को दे देते हैं, ठीक है, तो कांच को गलाया जाता है, उसको रिसाइकिल किया जाता है। तो gas use in glass, the gas use in glass melting furnace, तो गैस कांच को गलाया जाता है फिर से उसको नई फॉर्म में ढाला जाता है। तो कौन सी गैस यूज होती है ऐसी भट्टियों में? तो कह रहा है कोल गैस है, कोक ओवन गैस है, जल या नीली गैस है, प्रोड्यूसर गैस है। तो सैंतालीस का राइट ऑप्शन हो जाएगा बेटा डी, प्रोड्यूसर गैस का इस्तेमाल करते हैं। नेक्स्ट, गोबर गैस के बारे में कौन सा कथन सही नहीं है? तो ध्यान रखिएगा क्या पूछा गया है, कौन सा कथन सही नहीं है, ये चीज ध्यान रखनी है। अब देखते हैं गोबर गैस एक जनरल सा एक जी के का क्वेश्चन है, देखते हैं आपको कितनी चीजें आती हैं। यह पशुओं के गोबर से प्राप्त की जाती है, बिल्कुल सही बात है, it is obtained from animal dung, बिल्कुल सही बात है। चार भाग गोबर तथा पांच भाग पानी का मिश्रण होता है, यानी कि गोबर गैस प्राप्त करने के लिए जो मिक्सचर तैयार किया जाता है उसमें चार भाग गोबर, यानी चार रेशो में आप क्या करेंगे, चार पोर्शन रखेंगे गोबर का, पांच पोर्शन रखेंगे पानी का। मीथेन पचपन परसेंट होती है, मीथेन जो होती है इसमें क्या होती है, पचपन प्रतिशत होती है। नेक्स्ट, यह जलाने पर द्रव में बदल जाती है। अरे ये कौन सी बात हुई भाई, गैस के जलाने में द्रव में बदल जाती है, तो यही ऑप्शन हो जाएगा आपका रॉन्ग, यही गलत है। तो ये कह रहा है कि सही नहीं है, यानी गलत वाला पूछ रहा था, तो गलत कौन सा है ये, it converted in liquid after burning, तो ऐसा नहीं होता, ठीक है, यही गलत है। नेक्स्ट, उनचास, ईंधन के एक किलोग्राम को पूर्ण रूप से जलाने पर प्राप्त उष्मा को कहते हैं, यानी ईंधन को अगर एक ईंधन के एक किलोग्राम को जलाया जाए तो उससे प्राप्त होने वाली जो उष्मा का अमाउंट है, ठीक है, the heat energy obtained from combustion of one kilogram of fuel, इसको जलाने पर जो उष्मा प्राप्त होती है उसको कहते हैं उष्मीय मान, संपूर्ण उष्मा, रासायनिक ऊर्जा, प्रज्वलांक, यानी कि कैलोरिक वैल्यू। तो राइट ऑप्शन हो जाएगा बेटा उष्मीय मान यानी कि कैलोरिफिक वैल्यू। चलिए फिफ्टी, वन किलोग्राम ईंधन के दहन से प्राप्त उष्मा जबकि उसमें जल वाष्प के संघनन की उष्मा को सम्मिलित न किया गया हो कहलाती है। The energy obtain, ऐसी ऊर्जा जो प्राप्त होती है by combustion of one kilogram of fuel, ऐसी ऊर्जा जो एक किलोग्राम फ्यूल को जलाने पर दहन करने पर प्राप्त होती है, व्हेन जबकि heat of vapour not included, उसमें वेपराइजेशन की जो वेपर बन के भाप बन के उड़ जाती है वो उष्मा इंक्लूड नहीं है, तब उसको क्या कहा जाता है? तो उच्च उष्मीय मान, निम्न उष्मीय मान, कार्यकारी उष्मा, निम्न में से कोई नहीं। तो पचास का क्या हो जाएगा बेटा? पचास का हो जाएगा ऑप्शन बी, निम्न उष्मीय मान। तो देखो क्या होता है बेटा, जब आप एक किलोग्राम ईंधन जलाते हैं, ठीक है, तो ईंधन से जो उष्मा बनती है, अब देखो क्या हो सकता है, ईंधन में अपने ईंधन में जो लकड़ी है या कोयला है, कोयला कुछ नम हो सकता है, उसमें मॉइस्चर अमाउंट हो सकता है, तो जब आप उसको जलाते हैं तो उष्मा उत्पन्न होती है, कुछ उष्मा उस नमी को भाप में बनाने में चली जाती है, खर्च हो जाती है, तो उसका हम यूज नहीं कर पाते, तो हमें जो उष्मा मिलती है वो निम्न, कम मिलती है थोड़ा, तो उसको क्या कहते हैं, निम्न उष्मीय मान, यानी कि भाप वाली उष्मा को तो हमने काउंट ही नहीं किया, वो तो हमें मिली ही नहीं, ठीक इस तरह से। नेक्स्ट, बम कैलोरीमीटर का प्रयोग किया जाता है। बम कैलोरीमीटर जो होता है, bomb calorimeter calorimeter is use. तो देखिए कैलोरी में क्या होती है, ऊर्जा नापने का एक तरीका है। ईंधन का आयतन मापने के लिए यूज होती है। देखो बेटा ये ईंधन का आयतन नहीं नापता, ईंधन का ताप नापने के लिए, to measure temperature of the fuel. देखो वॉल्यूम भी नहीं नापता है, टेम्परेचर भी नहीं नापता है, ईंधन का उसमें मान नापने के लिए, ये बात सही है, to measure calorific value of the fuel. Next फिर भी देख लेते हैं चौथा ऑप्शन, ईंधन का सूत्र ज्ञात करने, नहीं बेटा सूत्र नहीं, तो राइट ऑप्शन हो जाएगा सी। तो यानी बॉम्ब कैलोरीमीटर का इस्तेमाल होता है ईंधन का उष्मीय मान यानी कि to measure calorific value of the fuel. Next fifty two, अचानक दहन से उत्पन्न दाब तरंगों द्वारा जो ध्वनि उत्पन्न होती है, ठीक है, उसको कहते हैं। तो देखो क्या होता है, जैसे इंजन के अंदर, सिलेंडर के अंदर, बाइक के सिलेंडर के अंदर अचानक से जो दहन होता है, यानी फ्यूल जलता है, तेल, पेट्रोल, डीजल जो भी जल रहा है, उससे दाब तरंगे, प्रेशर जो जनरेट होता है सिलेंडर के अंदर, ठीक है, और कभी कभी क्या होता है उनसे दाब तरंगों से क्या होता है, ध्वनि, साउंड भी क्रिएट होती है, नॉक की, ठीक है, नॉकिंग या डेटोनेशन जिसको बोला जाता है। तो वो कह रहा है क्या कहते हैं उसको, कह रहा है डेटोनेशन या विघात, बिल्कुल सही बात है, ब्लास्ट नहीं, संपीड़न नहीं, लीकेज नहीं, तो क्या कहते हैं, डेटोनेशन और नॉकिंग उसको कहा जाता है। चलिए नेक्स्ट, आइसो ऑक्टेन तथा एन हेप्टेन में ऑक्टेन का प्रतिशत कहलाता है। तो देखो बेटा आइसो ऑक्टेन एक गैस हो गई, दूसरी गैस हो गई एन हेप्टेन, तो इन दोनों का एक मिक्सचर तैयार किया, आइसो ऑक्टेन का और एन हेप्टेन का मिक्सचर एक तैयार किया। अब इस पूरे मिक्सचर में जो ऑक्टेन का प्रतिशत है, यानी आइसो ऑक्टेन का जो प्रतिशत है, ठीक है, उस परसेंट को क्या कहते हैं? तो कह रहा है the percentage of octane in the mixture of isooctane and n heptane, इसको क्या कहते हैं? तो कह रहा है हेप्टेन संख्या, सीटेन संख्या, ऑक्टेन संख्या, ऑक्सीजन संख्या। तो बेटा उसको कहते हैं ऑक्टेन संख्या। क्या कहते हैं? ऑक्टेन संख्या, यानी तिरेपन का हो जाएगा बेटा आपका सी ऑप्शन राइट। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन पूछ लिया उसने, सीटेन तथा अल्फा मिथाइल नेफ्थालीन के मिश्रण में सीटेन की प्रतिशत, तो देखो बेटा किसकी मात्रा पूछ रहा है, सीटेन की प्रतिशत मात्रा। और ये भी ध्यान रखना किस किस का मिश्रण होता है, तो कल को आपसे क्वेश्चन ऐसे ही पूछ सकता है कि सीटेन नंबर कहलाता है निम्न में से किसके मिश्रण में, cetane and alpha methyl, ऐसे ऐसे ही पूछ सकता है। ऐसे भी उल्टा रिवर्स क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है, तो आपको ध्यान रखना है ये कहलाती है सीटेन संख्या, किसका कॉम्बिनेशन होता है बेटा, सीटेन और अल्फा मिथाइल नेफ्थालीन का मिश्रण में। चलिए सही कथन का चुनाव कीजिए, choose the right option. Cetane संख्या डीज, ठीक है, सही कथन का चुनाव कीजिए। सीटेन संख्या क्या होती है? डीजल, ऑक्टेन संख्या सी एन जी। आप देखो कहने का मतलब है ये रिलेशन दिए हैं कुछ, यानी सीटेन संख्या रिलेट करती है डीजल से, ऑक्टेन संख्या रिलेट करती है सी एन जी से, यानी सीटेन नंबर सीटेन संख्या से और ऑक्टेन नंबर रिलेट करता है सी एन जी से। तो क्या सही बात है? सीटेन संख्या पेट्रोल से, ऑक्टेन संख्या डीजल से, ठीक। और देखो ऑक्टेन संख्या पेट्रोल से, तो बेटा ये सारे ऑप्शन दिए हैं तो मैं आपको बता दूं, जो ऑक्टेन संख्या होती है किसी फ्यूल की ऑक्टेन संख्या, ऑक्टेन नंबर जितना ज्यादा अच्छा वो पेट्रोल उतना ज्यादा अच्छा माना जाता है, और जिसकी सीटेन संख्या जितनी अच्छी वो डीजल उतना ज्यादा अच्छा माना जाता है। तो कहने का मतलब है ऑक्टेन मतलब पेट्रोल, सीटेन मतलब डीजल। तो देखो ऐसा ऑप्शन हम देखते हैं, ऑक्टेन मतलब पेट्रोल, सीटेन मतलब डीजल, तो राइट ऑप्शन हो जाएगा बेटा C option is the right, यानी पचपन का हो जाएगा आपका C option is the correct option. चलिए <clears throat> अभिधात नहीं होगा यानी डेटोनेशन नोकिंग नहीं होती है पेट्रोल तथा डीजल इंजन क्रम से, यानी पेट्रोल वाले इंजन में अभिधात नहीं होगा, डीजल वाले में भी अभिधात नहीं होगा, डेटोनेशन नहीं होगी, ये नोकिंग नहीं होगी। कब? ठीक है, पूछ रहा है कब। तो देखो बेटा पेट्रोल जब ऑक्टेन, पेट्रोल किससे रिलेट करता है, अभी क्वेश्चन था प्रीवियस, पेट्रोल मतलब ऑक्टेन, डीजल मतलब सीटेन, ठीक है। तो पेट्रोल संख्या अगर ऑक्टेन नंबर सौ है तो पेट्रोल वाले में डेटोनेशन नहीं होगी, अगर डीजल वाले की सीटेन हंड्रेड है तो नहीं होगी। तो देखो बेटा सौ सौ वाला देख लो जरा कौन सा है, ऑक्टेन सौ, सीटेन सौ, ठीक है हंड्रेड। तो ये देखो octane number hundred, cetane number hundred, यानी किसी पेट्रोल का ऑक्टेन नंबर हंड्रेड है तो उससे अच्छा पेट्रोल कोई हो ही नहीं सकता, ठीक है। इसी तरह सीटेन नंबर अच्छा है तो उससे अच्छा डीजल कोई हो ही नहीं सकता, उसमें डेटोनेशन होने के चांसेस लगभग नेग्लिजिबल हो जाएंगे। तो राइट ऑप्शन हो जाएगा बेटा छप्पन का सी। चलिए सत्तावन, द्रव प्रवाह के अंतर्गत अणुओं के मध्य होने वाला विरोध कहलाता है।
यानी कोई द्रव, कोई फ्लूइड फ्लो कर रहा है, तो कह रहा है the resistance between molecules in a fluid flow is known as, यानी कोई फ्लूइड फ्लो कर रहा है, फ्लूइड का मतलब बेटा देखो दोनों चीज होती है, गैस को भी फ्लूइड कहते हैं, लिक्विड को भी फ्लूइड कहते हैं, यानी फ्लूइड के अंतर्गत दोनों चीजें आती हैं। तो कह रहा है कि मान लो कोई लिक्विड, मान लो पानी, मान लो इसमें सपोज करो पानी फ्लो कर रहा है, द्रव प्रवाह हो रहा है, ठीक है, पानी बह रहा है, ठीक है, तो कह रहा है कि उसके अणुओं के अंतर्गत, यानी पानी के जो अणु है बहते हुए हैं, उनके बीच जो रेजिस्टेंस, यानी वो जो बहने का विरोध करते हैं, अणु एक दूसरे को खींचताने की कोशिश करते हैं, रजिस्ट करने की कोशिश करते हैं कि हम आगे नहीं जाने देंगे तुझे, तो इसको क्या कहते हैं? तो कह रहा है ससंजक, आसंजक, श्यानता, कोई नहीं। तो बेटा उसको कहते हैं श्यानता। क्या कहते हैं उसको? श्यानता, यानी कि विस्कोसिटी उसको कहा जाता है। नेक्स्ट, निम्न में से कौन सा दहन का प्रकार नहीं है? तो कह रहा है कि which is not the type of combustion, यानी दहन होता है जो जलना होता है वो किस किस प्रकार का होता है। तो आप देखिए कौन कौन से प्रकार का होता है, इनमें से कोई एक प्रकार का नहीं होता। द्रुत दहन होता है, स्वतः दहन होता है, विस्फोटक दहन होता है, बट प्रदीप्ति दहन कोई दहन नहीं होता है। तो राइट ऑप्शन हो जाएगा बेटा डी। नेक्स्ट, निम्न में से सही कथन का चुनाव कीजिए, choose the correct option. Right option यानी यहाँ पे इंग्लिश में नहीं लिखा है हमने, ठीक है, तो आप देख लीजिए कि चूज the correct option, सही ऑप्शन सेलेक्ट करना है। तो कह रहा वास्तविक वायु जो होती है वो न्यूनतम वायु माइनस अतिरिक्त वायु, यानी actual air is equal to minimum air minus excess air, ठीक है। तो ये चार इस तरह से दिए हैं, एक बार माइनस का साइन लगाया, एक मल्टीप्लाई का, एक प्लस का, एक डिवाइड का साइन लगाया। तो आप जान लीजिए जो वास्तविक वायु होती है वो न्यूनतम वायु प्लस एक्सेस एयर, अतिरिक्त वायु होती है। तो राइट ऑप्शन हो जाएगा बेटा सी। चलिए, दहन के पश्चात चिमनी से निकलने वाली गैसों को कहते हैं। दहन के पश्चात यानी जब गैसें जल जाती हैं, डीजल पेट्रोल जल जाते हैं, ईंधन जब जल जाता है तो उसके बाद जो चिमनी से गैसें बाहर निकल रही होती है धुएं के रूप में, वेस्ट गैसेस की फॉर्म में, तो उनको क्या कहते हैं? तो gases out from chimney after combustion are called, क्या कहते हैं उनको? गर्म गैसेस, भाई गर्म तो होती ही है, ठीक है, ठंडी गैसेस और दग्ध गैसेस, अणु गैस। तो बेटा उनको कहते हैं दग्ध गैसेस, ध्यान रखना उनको क्या कहा जाता है, दग्ध गैसेस यानी कि फ्लू गैसेस। चलिए इकसठ, दग्ध गैसों के विश्लेषण के लिए प्रयोग किया जाता है, यानी दग्ध गैसों का, यानी चिमनी से जो बाहर निकल रहे हैं वेस्ट गैसेस, फ्लू गैसेस जो बाहर निकल रहे हैं, which is used for analysis of flue gases, तो उनका एनालिसिस करना है, उनका अध्ययन करना है, तो उसके लिए किस अपरेटस का उपयोग हम करते हैं? तो कह रहा है ऑरसेट, कैलोरीमीटर, बात्य भट्टी यानी क्यूपुला फर्नेस, निम्न में से कोई नहीं है, नन ऑफ this. तो राइट ऑप्शन हो जाएगा बेटा ऑरसेट उपकरण का प्रयोग करते हैं। नेक्स्ट, उष्मा का संपूर्ण लेखा जोखा रखा जाता है, यानी उष्मा कितनी उष्मा कहाँ खर्च हो रही है, जैसे कि आपकी खाता बुक होती है, यानी घर में अपना खाता बना के रखते हैं, भाई इतने रुपए का दूध आया, इतने की गैस आई, ठीक है, इतने का राशन आया, इतने का ये आया, इतना पैसा आने जाने में खर्च हो गया, तो आप लेखा जोखा रखते हैं। इसी तरह से हीट कितनी कहाँ खर्च हो रही है उसका भी एक लेखा जोखा रखा जाता है। तो complete data of heat is maintained in, किस चीज में मेंटेन रखते हैं? तो कह रहा है उष्मा खाता बुक, हीट अकाउंट शीट, उष्मा नियंत्रण शीट, हीट कंट्रोल शीट, उष्मा संतुलन शीट, हीट बैलेंस शीट, उष्मा उत्पादक शीट, हीट प्रोडक्शन शीट। तो राइट ऑप्शन हो जाएगा बेटा हीट बैलेंस शीट, ठीक है। नेक्स्ट, जो उपलब्ध ऊर्जा को उपयोगी ऊर्जा में बदल देती है या बदल देता है उसको कहते हैं। तो यानी which convert available energy, जो आपके पास एनर्जी अवेलेबल है उसको यूजफुल यानी काम में ला, लाने लायक ऊर्जा में बदल देता है उसको क्या कहते हैं बेटा? तो मशीन कहते हैं कि पिन कहते हैं कि क्वार्टर कहते हैं कि नकल कहते हैं? तो बेटा उसको कहते हैं मशीन, ठीक है। उसको क्या कहते हैं? मशीन। यानी a device which convert available energy into useful energy is called machine, ठीक है। तो आपने मशीन की बहुत सारी, ठीक है, कॉमेडी टाइप की डेफिनेशन सुनी होगी, शायद थ्री इडियट्स वगैरह जो मूवी थी उसमें भी देखा होगा। चलिए, निम्न में से कौन अस्थायी बंधन प्राप्त करता है, प्रदान करता है, ठीक है। तो which of the following provide temporary joint, यानी ऐसा बंधन कौन बनाता है अस्थायी, यानी जब चाहे बंधन बना लो जब चाहे हटा लो, इस टाइप की। तो वेल्डिंग तो बेटा एक बार वेल्डिंग कर दिया तो या तो भाई तुमको पार्ट्स वगैरह को तोड़ना ही पड़ेगा तभी अलग होगा। रिवेट, पिन कोई नहीं। तो पिन जो होता है वो प्रोवाइड कराता है एक अस्थायी बंधन यानी टेम्परेरी ज्वाइंट। चलिए सिक्सटी फाइव, जहां पर अत्यधिक संगठन भार तथा कंपन कार्य करता है वहां लगाते हैं। जहां पर बहुत ज्यादा कैसा फोर्स लग रहा होता है, भार लग रहा होता है, हैवी इंपैक्ट, यानी इंपैक्ट का मतलब कभी लग रहा है कभी नहीं लग रहा, कभी लग रहा है कभी नहीं लग रहा, ठीक। Load and vibration act, vibration का मतलब समझ रहे हैं, जर्क, झटका, वाइब्रेट हो रही है बार बार चीजें वाइब्रेट हिले डुले जा रही हैं। Which pin is use, तो वहां पे कौन सी पिन का इस्तेमाल करते हैं? तो सिक्सटी फाइव का जो राइट ऑप्शन हो जाएगा बेटा वो हो जाएगा आपका ए, that is त्रिज्या अथवा रेडियल पिन, यानी कि radial pin is the right option. <clears throat> दो अंगों की सापेक्ष स्थिति को निर्धारित करने के लिए, दो जो अंग होते हैं, जो पार्ट होते हैं, उनकी सापेक्ष स्थिति यानी स्थिति पोजीशन वही बनी रहे, चेंज ना हो। To maintain relative position of two members which pin is use. तो ऐसा करने के लिए किस पिन का इस्तेमाल करते हैं? क्या रहा clevis pin, dowel pin, safety pin, cotter pin. तो किस पिन का इस्तेमाल करते हैं बेटा? तो सिक्सटी सिक्स का हो जाएगा बेटा डॉबल पिन का इस्तेमाल करते हैं इस काम के लिए। नेक्स्ट, लटकन कड़ियों में प्रयोग होने वाली पिन को कहते हैं the pin which is use in suspension link. तो सस्पेंशन लिंक में किस टाइप की पिन यूज होती है? तो बेटा वो होती है आपकी क्वार्टर पिन यूज होती है। किस टाइप की पिन यूज होती है? Quarter pin. तो आपको अगर इन सारे टॉपिक्स के नोट्स चाहिए तो हमारा चैनल है telegram चैनल पढ़ाई लिखाई, वहां पे जाके आपको इनके पूरे डिटेल्स नोट आपको अवेलेबल हो जाएंगे, लेकिन वहां पे हिंदी में अवेलेबल रहेंगे। चलिए, the pin which is made by blending a semi circular wire is called bending, ठीक है। अर्धवृत्ताकार तार को मोड़ कर बनाए जाने वाली पिन को कहते हैं। क्या कहते हैं बेटा? Clevis pin, cotter pin, dowel pin, safety pin. तो क्या कहा जाता है? तो अड़सठ का हो जाएगा बेटा क्या? बी, यानी कि क्वार्टर पिन ऐसे को कहा जाता है। नेक्स्ट, सस्पेंशन ब्रिज में प्रयोग की जाती है। जो सस्पेंशन ब्रिज होते हैं, लटकने वाले ब्रिज होते हैं, लटकने के बारे में झूलते रहते हैं, हिलते डुलते रहते हैं, है ना, वही वाले जो तारों से बंधे होते हैं वो वाले, है ना ब्रिज। अब आप समझ गए, ठीक है। तो उन ब्रिज में कौन सी पिन वगैरह इस्तेमाल होती है? क्लेविस, क्वार्टर, डबल और सेफ्टी पिन। तो कौन सी पिन यूज होती है बेटा? तो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा बेटा क्वार्टर पिन। कौन सी क्वार्टर पिन यूज होती है? चलिए, किसी अंग को खराब होने से बचाने के लिए प्रयोग करते हैं। किसी, देखो भाई हम चाहते हैं कि ये पार्ट है, मशीन का एलिमेंट है, कोई पार्ट है, वो खराब ना हो, पिन टूट जाए, पिन खराब होती है होने दो, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, which is use as safeguard of member, यानी मेंबर को बचाए रखने के लिए कौन सी पिन यूज होती है? तो क्लेविस, कॉटर, डबल, सेफ्टी। तो ऐसी कौन सी पिन है? सेफ्टी पिन, यानी कि वो एलिमेंट्स को जो हमारा मेंबर है, सदस्य है, मशीन का अवयव है, उसको सुरक्षित रखती है, खुद नष्ट हो सकती है, ठीक है। तो राइट ऑप्शन हो जाएगा सेवेंटी का डी। चलिए, साइकिल की चैन की कड़ियों को जोड़ने के लिए प्रयोग करते हैं। अब देखिए बेटा कितना जीके का क्वेश्चन हो गया है। Which is used to connect links of bicycle chain, cycle की चैन को जोड़ने के लिए किस टाइप के पिन यूज करते हैं? तो अब देखिएगा आप जाके, नकल जोड़, कटर जोड़, नीप बोल्ट, कोई नहीं। किस टाइप का जोड़ बनता है बेटा? तो राइट ऑप्शन हो जाएगा बेटा इकहत्तर का क्या हो जाएगा? इकहत्तर का हो जाएगा A option is the right choice, ठीक है। तो यानी कि नकल जोड़ का इस्तेमाल करते हैं। किस जोड़ का इस्तेमाल करते हैं? नकल जोड़ का हम वहां पे इस्तेमाल करते हैं। चलिए आगे देखते हैं, कुंजी द्वारा मरोड़ बलों को प्रेषित किया जाता है। कुंजी जो होती है यानी twisting force of transmitted by keys, ठीक है, कुंजी द्वारा मरोड़ बलों को प्रेषित किया जाता है। सही बात है कि नहीं है? किया जाता है कि नहीं किया जाता है? ठीक है, तो कुंजी द्वारा मरोड़ बलों को पारेषित किया जाता है, that is A option is true, सत्य है, ट्रू है बात। कुंजी किस पदार्थ की बनाई जाती है भाई? किस पदार्थ की बनाई जाती है कुंजी? तो देखिए कह रहा है keys are made up of which material, किस पदार्थ की बनाई जाती है? तो देखिए कोल्ड रोल्ड माइल्ड steel, यानी कोल्ड रोल्ड माइल्ड steel, पिटवा लोहा जिसको रोट आयरन बोला जाता है, मध्यम कार्बन steel यानी मीडियम कार्बन steel, या ऑल, सभी की बनाई जाती है। यानी कोई कहीं किसी मेटेरियल की यूज होती है, कहीं किसी मेटेरियल की शाफ्ट यूज होती है, ठीक है, सॉरी कुंजी यूज होती है। तो तिहत्तर का हो जाएगा बेटा डी ऑप्शन, यानी कि सभी, इन सभी पदार्थों की कुंजी बनाई जाती है। नेक्स्ट, निम्न कथनों पर विचार कीजिए, कंसीडर the following facts. कुछ फैक्ट्स दिए आपको, ए फैक्ट दिया है, बी फैक्ट दिया है, फिर आपको बताना है कि इनमें से कौन सा सही है, कौन दोनों सही है, कौन सा गलत है, ठीक है। शाफ्ट में काटा गया खांचा कुंजी सीट कहलाता है। The groove cut in the shaft is called key seat. Hub में काटा गया खांचा कुंजी मार्ग कहलाता है। The groove cut in the hub is called key way.
ठीक है, तो इनमें से कौन सा ऑप्शन सही है ये आपको बताना है। तो कह रहा है कि दोनों सही हैं, दोनों गलत हैं, only one is A is correct, only B is correct. तो राइट ऑप्शन हो जाएगा बेटा दोनों चीज सही है। तो देखो बेटा ये क्वेश्चन तो है, लेकिन अपने आप में आपको ये क्वेश्चन अलग अलग करके भी आ सकता है। ऐसे ही पूछ सकता है शाफ्ट में काटा गया खांचा कुंजी सीट कहलाता है, ट्रू और फॉल्स, ऐसे ही पूछ सकता है। ठीक है, तो यानी इसी क्वेश्चन से दो से तीन क्वेश्चन और बनाए जा सकते हैं। नेक्स्ट, निम्न कथनों पर विचार कीजिए। ठीक है, आपको क्या करना है, इन कथनों पर विचार करना है। कंसीडर the following fact. फिर से कुंजियां शाफ्ट की अक्ष के समांतर लगाई जाती हैं तथा ये मरोड़ भार पारित करती हैं। ठीक है, ऐसा है क्या? यानी कि keys are assembled parallel to the axis of shaft and are used to transmit twisting force. दूसरी कॉटर, कॉटर जो पिन होती हैं अंगों की अक्ष के लंबवत लगाई जाती हैं तथा तनाव एवं संपीड़न बलों को पारित करती हैं। यानी cotter pin are attached perpendicular to the axis and transmit tensile and compressive force. तो इनमें से कौन सा स्टेटमेंट सही है और कौन सा स्टेटमेंट गलत है? तो बेटा देखो दोनों स्टेटमेंट सही हैं। ये हमने दोनों स्टेटमेंट सही क्यों दिए बेटा? ताकि आपको कुछ फैक्ट्स भी याद हो जाएं साथ साथ। ठीक है, तो हो सकता है एग्जाम में कुछ मॉडिफाइड करके क्वेश्चन आ जाए, तो आपको ध्यान रखना है। कुंजियां शाफ्ट की अक्ष के समांतर लगाई जाती हैं और ये मरोड़ भार पारित करती हैं, जबकि कॉटर जो होती है अंगों की अक्ष के लंबवत और ये तनाव एवं संपीड़न बल। तो देखो अक्ष के समा एक समांतर लगाई जा रही है, एक लंबवत लगाई जा रही है, एक मरोड़ भार को पारित करती है, दूसरी तनाव एवं संपीड़न को पारित करती है। चलिए, स्वतः समायोजित होने वाली कुंजी है यानी सेल्फ एडजस्टिंग की, यानी एक बार आपने की को उसमें डाल दिया तो अपने आप वो पोजीशन लोकेशन अपने आप एडजस्ट कर लेती है। तो ऐसी कौन सी होती है बेटा? वुडरफ कुंजी, सैडल कुंजी, संघ कुंजी, स्पर्शी कुंजी। तो कौन सी होती है बेटा? छिहत्तर का हो जाएगा ऑप्शन नंबर कौन सा बेटा? छिहत्तर का right option is A, that is Woodruff कुंजी। कौन सा है? वुडरफ कुंजी। नेक्स्ट, कौन सी कुंजी युगलों में प्रयुक्त होती है, यानी वो कभी भी अकेली इस्तेमाल नहीं होगी, यानी दो होंगी या दो से ज्यादा होंगी, यानी कम से कम दो तो प्रयुक्त होनी है। Which key is used in pairs, जोड़े में यूज होती है, है ना। तो कौन सी? वुडरफ कुंजी, सैडल कुंजी, संग कुंजी, स्पर्शी कुंजी। तो ये कौन सी होती है बेटा? स्पर्शी कुंजी होती है, यानी सतहत्तर का हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। चलिए, शाफ्ट में कुंजी सीट बनाने की आवश्यकता नहीं पड़ती। ठीक है, शाफ्ट में कुंजी सीट बनाने की आवश्यकता आपको नहीं पड़ेगी। कब? There is no need of key seat in shaft. कब? जब आप वुडरफ कुंजी का इस्तेमाल कर रहे हैं, जब आप सैडल कुंजी का इस्तेमाल कर रहे हैं, जब आप संग कुंजी का इस्तेमाल कर रहे हैं, जब आप स्पर्शी कुंजी का इस्तेमाल कर रहे हैं, तो किस में नहीं पड़ती है आवश्यकता? तो अठहत्तर का हो जाएगा बेटा बी ऑप्शन, यानी सैडल कुंजी में ऐसी सीट बनाने की जरूरत नहीं पड़ती है। नेक्स्ट, ऑटोमोबाइल के गियर बॉक्स में प्रयोग करते हैं, which one is used in automobile gear box. ठीक है, तो यहाँ पे पूरी बात लिखी नहीं है, which one is used in automobile gear box, किस में यूज होती है? तो बेटा उन्यासी का राइट ऑप्शन हो जाएगा D, that is spline. Spline क्या होता है? जो शाफ्ट होती है उस पर धारी धारी कटी होती है ना, ग्रुप कटे होते हैं लंबे लंबे। ठीक है, आइए दांतेदार पहिए को कहते हैं टूथ व्हील is called, क्या कहते हैं टूथ व्हील को? तो उसको कहते हैं बेटा क्या, फ्री व्हील, गियर कहते हैं, स्प्रॉकेट कहते हैं या चैन कहते हैं। तो उसको कहते हैं क्या बेटा, दांतेदार पहिए को क्या कहते हैं बेटा, हम कहते हैं गियर। चलिए नेक्स्ट, धनात्मक चालन कहा जाता है, धनात्मक positive drive is called, positive drive को क्या कहते हैं, फ्री व्हील, तो इसको भी बेटा गियर ही कहते हैं। चलिए, गियर चालन की विशेषताएं हैं, गियर चालन की विशेषता, the characteristic of gear drive is और, ठीक है, तो कौन कौन सी होती है, स्थिर वेगानुपात यानी कांस्टेंट वेलोसिटी रेशियो, बिल्कुल सही बात है। उच्च दक्षता, एफिशिएंसी ज्यादा होती है, हाई एफिशिएंसी, बिल्कुल सही बात है। विश्वसनीय होते हैं, रिलायबिलिटी यानी धोखा नहीं देते हैं आपको, टूट फूट कम होती है, तो ये भी सही बात है, नहीं सभी चीजें सही हैं। नेक्स्ट, दो मिलने वाले दांतों के पिच वृत्त तथा वृत्त जहां मिलते हैं उस बिंदु को कहते हैं the pitch circle of the two mating gears meet at the point, यानी दो अलग अलग गियर जहां पे मिलते हैं, उनके पिच सर्कल जहां पे मिलते हैं, उस मिलने वाले पॉइंट को हम किस नाम से जानते हैं? तो पिच बिंदु यानी पिच पॉइंट, स्पर्श बिंदु टेंजेंशियल पॉइंट, परिच्छेद बिंदु यानी इंटरसेक्टिंग पॉइंट, या कोई नहीं, इनमें से कोई नहीं। तो उसको कहते हैं बेटा क्या, पिच पॉइंट कहा जाता है, क्या, पिच पॉइंट। नेक्स्ट, दिए गए सूत्रों में से गलत को पहचानिए, कौन सा गलत है, which wrong, यानी कोई फॉर्मूले लिखे हैं, देखो पीसी यानी सर्कुलर पिच का formula pi D by T सही लिखा है, पीडी डायमीटर पिच, ठीक है, तो पीडी क्या है बेटा, ये जो ऐसे है, देखो बेटा पीसी और पीडी कैसे है, पी ये है और उसके सफिक्स में लिखा हुआ डी, ऐसे छोटा सा, ठीक है, ऐसे है फॉर्मूला, ठीक है, तो पीडी बराबर टी डिवाइड बाई डी, तो सही है। M module D upon T बिल्कुल सही है, तो कोई नहीं, ठीक है, तो गलत को पहचानिए, तो भाई तीनों तो सही है, गलत कौन सा है, कोई नहीं, कोई गलत है ही नहीं, ठीक। पिच वृत्त से दांतों के ऊपरी भाग तक की दूरी कहलाती है, यानी पिच वृत्त से लेकर ऊपर तक की जहां तक दांता होता है, बिल्कुल टॉप लाइन तक की जो दूरी होती है उसको क्या कहते हैं बेटा, the distance from pitch circle to the top portion of the teeth is called, क्या कहते हैं, अडेंडम कहते हैं, डिडेंडम कहते हैं, मॉड्यूल कहते हैं। तो देखो बेटा पिच सर्किल से अगर ऊपर तक की दांतों के टॉप तक की दूरी नाप रहे हैं तो उसको कहते हैं अडेंडम, और नीचे तक की दूरी नाप रहे हैं तो उसको कहते हैं डिडेंडम। चलिए अगला क्वेश्चन, रैक एक अनंत त्रिज्या या वक्रता वाला गियर है। रैक जो होता है बेटा, बेटा फ्लैट होता है, ठीक है, रैक क्या होता है, फ्लैट होता है बिल्कुल, ठीक है, तो अनंत त्रिज्या वाला बिल्कुल सही बात है। चलिए, रैक तथा पिनियन का प्रयोग किया जाता है। रैक और पिनियन का प्रयोग हम किस लिए कहते हैं, तो देखो पिनियन जो होता है यानी वो गियर की तरह, छोटा गियर क्या होता है उसको पिनियन कहते हैं और बड़े गियर को कहते हैं गियर, ठीक है, ऐसे जान लीजिए। तो पिनियन तो एक गियर है, रोटेट करता है जो कि। रैक क्या करती है, वो रेसिप्रोकेटिंग मोशन करती है, रेसिप्रोकेटिंग मतलब या लीनियर रेखीय गति करती है। तो देखो एक रेखीय गति कर रहा है और एक क्या कर रहा है बेटा, रेसिप्रोकेटिंग यानी लीनियर गति कर रहा है। तो अब देखो ये क्या करता है रैक एंड पिनियन, घुमाऊ गति को सरल रेखीय गति में बदलने के लिए प्रयोग करते हैं, to convert rotary motion into linear motion, सही बात है बिल्कुल। सरल रेखीय गति को घुमाऊ गति में कन्वर्ट कर नहीं, तो पहला ऑप्शन सही है। फिर भी आगे पढ़ लेते हैं, घुमाऊ गति को बढ़ाने या घटाने के लिए जी नहीं, घुमाऊ गति में निरंतर बनाए रखने के लिए जी नहीं, तो राइट ऑप्शन हो जाएगा ए। चलिए अठासी, प्रथम चालक तथा अंतिम चलित के कोणीय वेगों के अनुपात को कहते हैं। तो प्रथम चालक यानी फर्स्ट ड्राइवर जो होता है और अंतिम चालक या लास्ट ड्रिवन जो होता है उसके रेशियो को क्या कहते हैं, the velocity ratio between First driver and last driven is known as, तो क्या कहते हैं बेटा, उसको कहते हैं हम वेलोसिटी रेशियो यानी कि वेगानुपात। तो क्या कहते हैं, वेगानुपात, ठीक है। अनुपात नहीं कहते, रेखीय अनुपात नहीं कहते, त्वरण अनुपात नहीं कहते, क्या कहते हैं बेटा, वेगानुपात, यानी एक्सेलरेशन रेशियो भी नहीं कहते, लीनियर रेशियो भी नहीं, रेशियो भी नहीं, वेलोसिटी रेशियो कहा जाता है। चलिए, ट्रेन मान तथा वेगानुपात। तो देखो बेटा, ट्रेन मान तथा वेगानुपात क्या होता है, एक दूसरे का उल्टा होता है, रेसिप्रोकेट रेसिप्रोकल होता है, ठीक है। तो वेगानुपात का फॉर्मूला हम आपको बता चुके हैं, पीछे भी आ चुका है, ठीक है। दो कोणीय वेग है ना, प्रथम चालक तथा अंतिम चलित का अनुपात जो होता है, ठीक है, तो वो क्या था, वेगानुपात। तो अब समझ लीजिएगा ट्रेन मान उसका उल्टा होता है, रिवर्स होता है जस्ट, ठीक है। तो कह रहा है कि ट्रेन मान तथा वेगानुपात समान होते हैं, तो भाई समान कैसे हो जाएंगे, इक्वल कैसे हो जाएंगे जब एक दूसरे के उल्टे हैं, तो नहीं हो सकते, बिल्कुल गलत बात। व्युत्क्रमानुपाती होते हैं, उल्टे होते हैं, रेसिप्रोकल होते हैं, ठीक है, यानी इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होते हैं, सही बात। अनुक्रमानुपाती होते हैं, गलत बात, नहीं हो सकते। वेगानुपात ट्रेन का मान आधा होता है, ऐसा भी कुछ नहीं है, ठीक है। तो राइट ऑप्शन is B. चलिए, जब गियर माला में प्रत्येक शाफ्ट पर एक ही गियर लगा होता है, यानी गियर ट्रेन क्या होती है, गियर माला या गियर ट्रेन जिसको कहते हैं, तो इसमें क्या होता है बेटा, यानी कि ए, एक गियर लगा है, एक गियर के बाद दूसरा गियर, दूसरे गियर के बाद तीसरा, तीसरे के बाद चौथा, चौथा के बाद पांचवा, ऐसे करके मतलब आगे भी कितने भी हो सकते हैं, दो या से दो, दो से ज्यादा। तो जब एक शाफ्ट पे एक ही गियर लगा होता है, यानी जितनी भी शाफ्ट है हर शाफ्ट पे केवल एक गियर लगा होता है, तो उसको कहते हैं सिंपल गियर ट्रेन। जब प्रत्येक शाफ्ट पे है ना, जितनी भी शाफ्ट है प्रत्येक शाफ्ट पे एक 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 ही गियर हो तो उसको कहते हैं सिंपल। लेकिन अगर जितनी भी शाफ्ट हैं उनमें से किसी एक पर भी एक से ज्यादा गियर हो गए, मल्टीपल गियर्स हो गए, तो उसको कहते हैं कंपाउंड गियर ट्रेन, ठीक। तो देखो क्या कह रहा है, if only one gear is mounted on each shaft in the gear train it is called, क्या कहते हैं, तो सरल यानी सिंपल गियर ट्रेन उसको कहा जाता है। चलिए, निम्न में से किस गियर माला में गियर के घुमाव की सभी अक्ष स्थिर नहीं रहती हैं, ठीक है। तो देखो आमतौर पर क्या होता है, शाफ्ट पे गियर घूमता रहता है, शाफ्ट उखड़ के तो कहीं नहीं चली जाती, लेकिन कुछ गियर ऐसे भी होते हैं जिनकी अक्ष भी रोटेट करती रहती है, कहने का मतलब वो स्थिर नहीं रहती, दाएं बाएं ऊपर नीचे होती रहती है। तो in which of the following gear train the axis of revolution is not constant, तो क्या होती है, संयुक्त गियर माला नहीं, वो क्या कहलाती है बेटा, अधिचक्रिक गियर माला। क्या कहलाती है, एपिसाइक्लिक गियर माला कहलाती है। नेक्स्ट, यदि प्रथम चालक तथा अंतिम चलित गियर की अक्ष समान हो तो वह कहलाएगा, यानी पहले चालक की जो शाफ्ट है और उस शाफ्ट की जो अक्ष है और लास्ट चालक चलित की जो शाफ्ट है और उसकी जो अक्ष है वो दोनों एक ही लाइन में हो। एक ही लाइन का मतलब ये नहीं कि टच हो रही हो, ठीक है। तो उनको क्या कहते हैं, तो उनको कहते हैं बेटा क्या, प्रत्यावर्ती गियरमाला, ठीक है। क्या कहते हैं उनको, प्रत्यावर्ती गियरमाला, ठीक है। तो देखो बेटा प्रत्यावर्ती गियरमाला कहते हैं, और ये उल्टा सीधा लिखा गया कुछ, ठीक है। प्रत्यावर्ती यहाँ पे कंपाउंड गियर ट्रेन गलती से लिखा गया है, तो प्रत्यावर्ती को क्या कहते हैं बेटा, ये क्या कहते हैं उसको? रिवर्सिबल, ठीक है, उसको क्या कहते हैं? अभी देखो पिछले क्वेश्चन में ही था ये, ठीक है, क्या था इसमें, इसमें नहीं लिखा हुआ है, तो आप जान लीजिए इसको क्या कहते हैं? रिवर्टेड। क्या कहते हैं बेटा प्रत्यावर्ती को? रिवर्टेड, ठीक है, R E V E R T E D, क्या कहते हैं? Reverted gear crane. जब आपको Pdf मिलेगी तो ये करेक्ट करके सब चीज आपको मिल जाएंगी। चलिए आगे चलते हैं। विकृति ऊर्जा को शोषित करना तथा पुनः अपनी अवस्था प्राप्त करना किस मशीनी अंग का कार्य है? टू एब्जॉर्ब डिफॉर्मेशन एनर्जी, यानी एनर्जी को स्टोर करना, एंड रिगेन, फिर से उसी पोजीशन में आ जाना, ओरिजिनल पोजीशन में आ जाना। ये कौन से एलिमेंट का कार्य है भाई, कौन करता है ऐसा? It is the function of which machine element, किस मशीन एलिमेंट का काम है भाई ये? तो कह रहा पिन, पिन ऐसा करती है नहीं, कुंजी ऐसा करती है नहीं, गियर ऐसा करता है नहीं, spring, yes that is the answer, spring ऐसा करता है। यानी स्प्रिंग को आप दबाएंगे तो वो दब जाएगा, यानी आपने जो एनर्जी दी उसको स्टोर कर लेगा अपने अंदर, जैसे स्प्रिंग को छोड़ोगे फिर से अपनी ओरिजिनल पोजीशन में वापस आ जाएगा। That is spring, that is D option is right. Ninety four, कंपनों को कम करने में सहायक है, कंपनों को कम करने में, रिड्यूस करने में, which is helpful in reducing the vibration, कौन? तो स्प्रिंग करता है कम। यानी गाड़ियों में आप गाड़ी में जा रहे हो, कार में बैठे जा रहे हो तो झटके आपको कम लगते हैं, तो इसकी इसकी वजह से, स्प्रिंग की वजह से आपको कम लगते हैं। <clears throat> नेक्स्ट, खाद्य पदार्थों की मशीनों में प्रयुक्त होने वाले स्प्रिंग बनाए जाते हैं। यानी देखो भाई स्प्रिंग तो लगाए जाते हैं, बहुत सारी मशीनों में भी लगे होते हैं, लेकिन ऐसी मशीनें जिसमें खाने पीने की चीज़ें बनाई जाती हैं, प्रोसेस की जाती हैं, तो उसमें हम किस धातु, किस मटेरियल का स्प्रिंग का इस्तेमाल करेंगे? तो कह रहा है spring use in food processing machine, किसका? पीतल एवं कांसे का, यानी ब्रास एंड ब्रॉन्ज का, सिलिकॉन का, मैग्नीज का, इस्पात का। तो बेटा ऐसे में यूज किया जाता है पीतल और कांसे का। आपने देखा हुआ पीतल और कांसे के तो बर्तन भी होते हैं, ठीक है, तो सिलिकॉन का यूज करते हैं क्या, मैग्नीज का नहीं करते हैं, ठीक है, किसका? पीतल एवं कांसे के बर्तनों का यूज करते हैं। और स्प्रिंग भी किसके होंगे, ठीक है, पीतल और कांसे के बर्तनों का इस्तेमाल हम करते हैं, स्प्रिंग का इस्तेमाल करते हैं। नेक्स्ट, तार को कुंडली के आकार में मोड़कर बनाए जाने वाला स्प्रिंग है, यानी which spring is made of by bending the wire in the form of a coil, ठीक है, तो यानी कि ऐसा कौन सा स्प्रिंग है, एक तार को कुंडली गोल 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 घुमा के मोड़ते रहे मोड़ते रहे इस आकार में ढाला जाता है, तो ऐसा स्प्रिंग कौन सा बनता है? तो कह रहा पत्तीदार स्प्रिंग, कुंडलीदार spring, block spring, disc spring. तो कौन सा होता है बेटा? कुंडलीदार स्प्रिंग। कौन सा होता है? कुंडलीदार स्प्रिंग, यानी कॉइल्ड स्प्रिंग जिसको कहा जाता है। नेक्स्ट, तनाव स्प्रिंग में स्प्रिंग की कुंडली होती है। तनाव स्प्रिंग क्या होता है बेटा? ऐसा स्प्रिंग जिसपे आप टेंशन, तनाव वाला बल लगा सको, ठीक है, तो उसको क्या कहते हैं, ठीक है, उसमें जो कुंडली होती है, जो स्प्रिंग होता है उसकी जो कुंडली होती है वो क्या वो पास पास होती है, क्या दूर दूर होती है? यानी in tension spring the spring coils are पास पास, दूर दूर, यानी close to each other, away to each other. कुछ कुंडली पास दूर होती है, कुछ पास होती हैं, निम्न में से कोई नहीं, कोई नहीं। तो अब ध्यान रखिएगा, जो टेंशन स्प्रिंग होता है, तनाव स्प्रिंग होता है, उसकी कुंडलियां पास पास होती हैं, जब तनाव बल लगाओगे तब दूर दूर होंगी, है ना, तो कैसी होती है वो? पास पास होती है। तो राइट ऑप्शन is a, पास पास। तो अब आप समझ लीजिए कंप्रेशन आए, संपीड़न स्प्रिंग आए तो उसकी क्या होती है? दूर दूर होती है, समझ गए।
नेक्स्ट, दरवाजों के कब्जों में इस्तेमाल होता है, दरवाजों के जो कब्जे होते हैं जिन पे दरवाजा घूमता है, ठीक है, which is use in door hinges, ठीक है, डोर के जो हिंजेज होते हैं, डोर्स ये अलग है, यहाँ पे स्पेस रहेगा, डोर हिंजेज क्या यूज होते हैं उसमें, तो कह रहा है तनाव स्प्रिंग यूज करते हैं, संपीड़न स्प्रिंग, ठीक है, टेंशन, कंप्रेशन, मरोड़ यानी कि टॉर्जन स्प्रिंग, डिस्क स्प्रिंग, ठीक है। तो कौन सा स्प्रिंग यूज करते हैं, तो हम करते हैं बेटा सीर ऑप्शन is right, मरोड़ स्प्रिंग का इस्तेमाल करते हैं। निन्यानवे, बस तथा ट्रक में प्रयोग किया जाता है, बस और ट्रक में किस चीज का यूज किया जाता है, यानी कौन से स्प्रिंग का यूज किया जाता है, which spring is used in buses and truck. तो आपने देखा होगा बसेस के नीचे जो लंबी चौड़ी पट्टी पट्टी होती है ना, लंबी लंबी सी पट्टी लगी होती है, स्ट्रिप लगी होती है, तो मरोड़ स्प्रिंग, कुंडलीदार स्प्रिंग, बेल स्प्रिंग या पत्तीदार स्प्रिंग, तो लीफ स्प्रिंग होता है बस और ट्रकों में इस्तेमाल होता है। नेक्स्ट, घर्षण को कम करने की विधि है भाई, घर्षण को कैसे कम किया जा सकता है, which is the method of reducing friction, friction को घटाने का तरीका है क्या, पिन लगा के घटा दोगे क्या भाई, कुंजी लगा के, लुब्रिकेशन, हाँ मोबिल ऑयल वगैरह लगा के ना लुब्रिकेशन कम कर सकते हैं, बिल्कुल सही बात है। तो क्या कहते हैं, फ्रिक्शन कम किया जा सकता है, स्प्रिंग नहीं, स्प्रिंग से नहीं, तो राइट ऑप्शन is lubrication, स्नेहन करके घर्षण को कम किया जा सकता है। नेक्स्ट, जब संपर्क सतहों के बीच स्नेहक की मोटी परत बन जाती है तो यह कहलाता है, यानी कि दो पार्ट्स है मेटल के, धातु के दो पार्ट्स हैं और उनके बीच में आपने लुब्रिकेटिंग ऑयल, मोबिल ऑयल वगैरह कुछ डाला है या कुछ और भी हो सकता है, तेल वगैरह डाला और उसकी एक पर, उसकी एक परत बन गई है, यानी धातु से धातु का संपर्क नहीं हो पा रहा है, तो इस टाइप से, ठीक है, इसको क्या कहते हैं, तो कह रहा है कि when a thick layer is formed between two contact surfaces then it is known as, क्या कहते हैं, तरल स्नेहन, सीमा स्नेहन, दोनों या कोई नहीं, तो राइट ऑप्शन हो जाएगा तरल स्नेहन। चलिए, ग्रीस है। अब देखो बेटा, जो ग्रीस होता है, जैसे आपका पेस्ट होता है ना, मंजन करते हैं जैसे पेस्ट होता है, वैसे ग्रीस भी होता है जो गाड़ियों में, टायर उसमें है ना, बियरिंग वगैरह में लगाया जाता है। तो कह रहा है कि ग्रीस है क्या, तरल है क्या, वो तरल होता है, द्रव होता है क्या, बह जाता है? नहीं। ठोस होता है क्या? ठोस भी नहीं होता, उसको आप दबाओगे तो दब जाएगा, है ना। अर्ध ठोस स्नेहक, तो ये राइट ऑप्शन है, अर्ध ठोस होता है, ठीक है। कैसा होता है, जेल टाइप का होता है ना, तो सेमी सॉलिड होता है। नेक्स्ट, निम्न में से कौन गैस स्नेहक के रूप में प्रयोग नहीं की जाती? Which of the following is not use as gas lubrication, यानी कुछ गैसेस भी हैं जिनसे हम लुब्रिकेशन स्नेहक का काम लेते हैं। किससे? एयर, वायु से लिया जाता है। देखो कोई चीज गर्म हो जाती है तो उसको क्या करते हैं, हम ठंडा कर सकते हैं, है ना, कूलिंग कर सकते हैं उसकी, और उसको क्या क्या लुब्रिकेशन के लिए भी, घर्षण कम करने के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। हाइड्रोजन गैस का भी इस्तेमाल करते हैं, नाइट्रोजन का, लेकिन सल्फर डाइऑक्साइड का हम इस्तेमाल नहीं करते हैं कभी भी। निम्न में से स्नेहक का वांछित गुण नहीं है, यानी जो स्नेहक होते हैं उनका कैरेक्टरिस्टिक, उनमें ये क्वालिटी नहीं होनी चाहिए। कौन सी नहीं होनी चाहिए? Which is not the desired property of the lubricant. कह रहा है उच्च स्फुरांक, उच्च स्फुरांक यानी हाई फ्लैश पॉइंट, यानी बहुत ज्यादा टेम्परेचर हो तब वो भाप बन के फ्लैश की तरह उड़ जाए। तो बिल्कुल हम चाहते हैं कि ज्यादा से ज्यादा हो ताकि वो उड़े ही ना, हम तो यही चाहते हैं ना, उड़े ही ना। तो यानी कितना भी गर्म करो, बहुत ज्यादा ऊंचा होगा तो उतने टेम्परेचर तक आपकी जो बाइक है, जो भी मशीन पार्ट है वो पहुंचेगा ही नहीं, पहुंचेगा तो उड़ेगा नहीं वो, ठीक है। उच्च हिमांक, यानी कि उच्च हिमांक का मतलब समझ रहे हैं, यानी टेम्परेचर ज्यादा है तो ये क्या होगा, जम जाएगा। अबे भाई जब ज्यादा टेम्परेचर पे वो जम जा रहा है, फ्रीज हो जा रहा है, तो कम तापमान होगा तब भी तो जम जाएगा ना, ठीक है, यानी उसको और ठंडा करोगे तो वो जमा ही रहेगा, ऐसा थोड़ी ना ठंडा करने में हो जाए। तो हम उच्च हिमांक कभी भी नहीं चाहते हैं। निम्न अम्लीयता यानी उसमें एसिडिटी कम हो, ठीक है, यानी धातुओं से रिएक्शन वो ना करे, तो ये भी हम चाहते हैं कि निम्न रहे, कम। उच्च वाष्पशीलता यानी कि वो क्या हो, हाई वोलेटाइल हो, जल्दी से उड़ जाए, उड़ता रहे, ठीक है, तो ये भी हम चाहते हैं। तो हम क्या नहीं चाहते हैं, तो ध्यान रखिएगा, हम उच्च निम्न अम्लीय, हम क्या नहीं चाहते हैं, उच्च हिमांक नहीं चाहते हैं। क्या नहीं चाहते हैं, उच्च हिमांक नहीं चाहते हैं। तो एक सौ चार का क्या हो जाएगा बेटा, B option is right option. क्या हो जाएगा बेटा, उच्च हिमांक वाला राइट। चलिए, निम्न में से कौन सा गुरुत्व स्नेहन का प्रकार नहीं है, यानी कौन सा स्नेहन गुरुत्व स्नेहन में नहीं आता है, which is not the type of gravity lubrication. बत्ती स्नेहन आता है, हस्तपंप कुंपी आता है, दोनों दोनों आते हैं भाई, ये भी सही है, तो ज्यादा राइट तो ये हो गया ना, देखो है ना, कभी बत्ती स्नेहन देखो, हाँ गुरुत्व वाले में सर ने लिखा है तो ये सर, ठीक है, तो ध्यान रखिए पहले ऑप्शन पढ़ लिया करें, तो दोनों हो गए राइट ऑप्शन, यानी C option is right. Ring या चैन वाहन स्नेहन निम्न में से किस स्नेहन का प्रकार है? तो कह रहा है रिंग और chain lubrication is best type of lubrication. तो कह रहा है गुरुत्व वाहन, यांत्रिक वाहन, बलात् स्नेहन, निम्न में से कोई नहीं। यानी गुरुत्व को कहते हैं ग्रेविटी फीड लुब्रिकेशन, यांत्रिक यानी मैकेनिकल फीड, बलात् यानी बल के द्वारा फोर्स फीड, और नन ऑफ these निम्न में से कोई नहीं। तो आपको ध्यान रखिएगा रिंग या चैन वाला जो होता है वो कहलाता है यांत्रिक वाहन स्नेहन, यानी एक सौ छह का हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। चलिए, शुष्क होदी तथा आर्द्र होदी तंत्र किसका उदाहरण है? तो यानी dry sump and wet sump जो लुब्रिकेशन है ये किस टाइप का लुब्रिकेशन के एग्जाम्पल हैं, उदाहरण है। तो कह रहा है गुरुत्व, यांत्रिक, बलात् या निम्न में से कोई नहीं। गुरुत्व यानी ग्रेविटी, यांत्रिक यानी मैकेनिकल बल फीड, बलात् यानी कि फोर्स फीड। तो ये है आपका बलात् स्नेहन यानी कि फोर्स फीड का एग्जाम्पल होते हैं। नेक्स्ट, इस मशीनी अवयव को पहचानिए। तो कह रहा है कि कुछ कैरेक्टरिस्टिक, कुछ गुण दिए हैं, कुछ प्रॉपर्टीज दी हैं, तो आप उसको आइडेंटिफाई करो ये किस पार्ट की कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, है ना। तो कह रहा है कि आइडेंटिफाई these machine elements, यह बेलनाकार होता है, it is cylindrical, ओ मरोड़ आघूर्ण को पारेषित करता है, ठीक है, ट्रांसमिट टॉर्जन, बिल्कुल सही बात। चलो कौन सा है देखते हैं। इस पर गियर, पुली इत्यादि अवयव लगे होते हैं, gear, pulley et cetera elements are mounted on it. तो ये क्या होता है बेटा, ये शाफ्ट मुझे दिखाई दे रहा है, कौन सा होता है, शाफ्ट। देखो <clears throat> next, shaft बनाई जाती है, शाफ्ट किस तरीके से बनाई जाती है, किस मेथड से बनाई जाती है, शाफ्ट are made by, किस तरीके से, गर्म रोलिंग के द्वारा, हॉट रोलिंग, ढलाई द्वारा, कास्टिंग द्वारा, ग्राइंडिंग द्वारा या वेल्डिंग द्वारा। तो ये बनाई जाती है बेटा हॉट रोलिंग प्रोसेस द्वारा। चलिए, शाफ्ट पर लगने वाले अक्षीय बल को सहारने के लिए प्रयोग किया जाता है, यानी शाफ्टों पर जो अक्षीय बल लगता है, अक्षीय बल का मतलब यानी कि ये देखो बेटा लंबी सी शाफ्ट है तो इस दिशा में जो बल लगता है ना, इस दिशा में ऐसे इधर को जो बल लगता है ना, इधर को अंदर को या बाहर को जो बल लगता है उसको क्या कहते हैं, ठीक है।
तो उसको सपोर्ट करने के लिए, सहारा देने के लिए किस चीज का इस्तेमाल करते हैं? To to support axial forces acting on the shaft be use. किसको इस्तेमाल करते हैं? पुली को नहीं, कॉलर को यस, कॉलर का इस्तेमाल करते हैं, बियरिंग का नहीं करते हैं, कोई नहीं, ठीक है। तो ये राइट ऑप्शन हो जाएगा बेटा, कॉलर का इस्तेमाल हम करते हैं। नेक्स्ट, घूर्णन गति को पश्चात गति में परिवर्तित करता है, ठीक है। तो घूर्णन गति यानी घूमने, रोटेट करने वाली जो गति है उसको पश्चात गति, पश्चात मतलब पश्च मतलब पीछे, अग्र मतलब आगे, आगे पीछे आगे पीछे, ऐसे जो मूव करता है, तो इस गति में परिवर्तित करता है। It convert rotary motion into reciprocating motion. कौन करता है ऐसा? तो बेटा ऐसा करता है क्रैंक। कौन करता है? क्रैंक की मदद से ऐसा किया जाता है। नेक्स्ट, घूर्णन गति को पश्चात गति में परिवर्तित करता है परंतु विपरीत क्रिया संभव नहीं है, यानी घूर्णन गति को पश्चात गति में तो कन्वर्ट कर देगा लेकिन इसका उल्टा नहीं कर पाता, यानी पश्चात को घूर्णन में कन्वर्ट नहीं कर पाता, ठीक है। तो क्या कह रहा है? It convert rotary motion into reciprocating motion but reverse motion is not possible. इसका उल्टा पॉसिबल नहीं है। तो क्या होता है ये? कहला कॉलर, शाफ्ट, क्रैंक, उत्केंद्रक। तो राइट ऑप्शन हो जाएगा बेटा उत्केंद्रक। यहाँ पे बेटा ता जो बनेगा वो आधा ता बनेगा, ठीक है, इसेंट्रिक। तो राइट ऑप्शन इसेंट्रिक यानी एक सौ बारह का डी। तो देखिए बेटा ये एक सौ बारह क्वेश्चन हम मैकेनिकल वाले पार्ट से आपको लेके आए थे और मैं उम्मीद करता हूं कि इनसे बाहर कुछ भी नहीं जाना पा, जा पाएगा। अगर आपने इतने क्वेश्चन कर लिए तो एग्जाम में पास होना क्या, बहुत ही अच्छे नंबर आपने आने वाले हैं। उम्मीद करता हूं कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। हाँ, सभी चैप्टर्स के नोट्स लेने के लिए और इस Pdf को डाउनलोड करने के विद आंसर की आंसर की के साथ आप हमारा telegram चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, वहां से डाउनलोड कर सकते हैं पढ़ाई लिखाई का telegram चैनल, जो कि वीडियो आने के चौबीस घंटे के अंदर हमारे telegram चैनल पर अवेलेबल हो जाएंगे। उम्मीद करता हूं कि वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर आपको अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। इसी तरह से आप हमारा सपोर्ट कर सकते हैं, हम आपको सपोर्ट कर रहे हैं, ठीक है। इतना वीडियो लेके आए, आपकी इतनी मेहनत की है तो आप भी हमको सपोर्ट कर सकते हैं। Thank you very much.